हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और चाहे एनटीएसई हो, ओलंपियाड हो, जेई हो, नीट हो, आपको जो भी पढ़ाई करनी है आईआईटी, जेई, नीट की सब आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री अवेलेबल करवाई जाती है Magnet Brains चैनल पर, ठीक है ना। उसके लिए आपको ना तो कहीं बाहर जाने की ज़रूरत है, ना ही पैसे खर्च करने की ज़रूरत है। बेस्ट क्वालिटी, बेस्ट टीचर्स के साथ में, Magnet Brains के साथ में आप आराम से पढ़ते रहिए, कोई पैसे की चिंता नहीं करनी है, ठीक है ना। तो जैसे कि हम कक्षा ग्यारहवीं Sanskrit Bhaswati कोर, ठीक है, कोर में हम किसको पढ़ते हैं, केंद्रित जो हमारी भाषा होती है उसमें हम संस्कृत की भास्वती पुस्तक को पढ़ते हैं। उसमें हमारा एकादश जो पाठ चल रहा है sa me priyah, कि वह मुझको प्रिय है, इसके अनुवाद के भाग दूसरे को हम देखेंगे। पहले भाग में हमने पांच श्लोकों का अनुवाद पढ़ लिया। अच्छा, उसमें हमने क्या पढ़ा, वहां तक श्लोक में हमने सबसे पहले शुरू किया कि जो अर्जुन होते हैं वो, ये हमारा एक तो द्वादश भगवत गीता के जो द्वादश अध्याय है, यानी बारहवां जो अध्याय है वहाँ से इसको संकलित किया गया है। और इस द्वादश अध्याय को भक्ति योग कहा गया है, ठीक है, जहाँ पे भक्ति के बारे में बताया गया है कि भक्त कैसे होने चाहिए। तो शुरुआत के जो श्लोक हैं वो आपकी पुस्तक में नहीं है, लेकिन उनका हम आपको अर्थ बताए देते हैं कि अर्जुन भगवान से पूछते हैं कि भगवान ये बताइए कि सगुण और उप या निर्गुण, यानी साकार ब्रह्म की जो पूजा करते हैं या निराकार ब्रह्म की पूजा करते हैं, तो उनमें से कौन श्रेष्ठ होता है, उसके बारे में पूछा। फिर उन्होंने पूछा कि आपको प्राप्त करने का तरीका क्या है, आपको कैसे प्राप्त किया जा सकता है, ये भी आप बताइए। तो भगवान ने बताया कि जो सभी अपनी इंद्रियों को वश में कर लेते हैं योग के द्वारा, योग के द्वारा जब सारी इंद्रियों को जो वश में कर लेते हैं, मुझ में ही अपना चित्त लगाते हैं, सभी प्राणियों के हित का काम करते हैं, भाई सभी का भला जो चाहते हैं, जो व्यक्ति अपने और अपने सारे कर्मों को मुझ में ही समर्पित कर देते हैं, तो मैं ऐसे व्यक्तियों को मैं उनका उद्धार करने, उनका इस मृत्यु रूपी जो संसार सागर है यहाँ से उद्धार करने वाला हो जाता हूँ। मैं उनका उद्धार करने में भी जरा भी विलंब नहीं करता हूँ, जरा भी समय नहीं लगाता हूँ, शीघ्र ही उनका मैं इस संसार सागर से उद्धार कर देता हूँ। ऐसा भगवान श्री कृष्ण ने अपने पांचों श्लोकों में बताया, ठीक है। अब इसके बाद उन्होंने कहा, जो पांचवा श्लोक था उसमें कहा कि भाई कैसे हम आपको प्राप्त करें, तो उन्होंने कहा कि कैसे तुम मुझको प्राप्त करोगे, तो उन्होंने भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि तुम अपनी बुद्धि को मुझ में ही प्रवेश कराओ, यानी अपने चित्त को, अपने चित्त को मुझ में ही ध्यान करो।
अपने चित्त, आपका तुम्हारा जो मन है उसको मुझ में ही लगाओ, तुम अपनी बुद्धि को मुझ में ही प्रवेश कराओ तो तुम मुझ में ही निवास करोगे, इसमें कोई संशय नहीं है। अब इसके बाद आगे भगवान क्या कहते हैं, इसको हम पहले श्लोक पढ़ेंगे, उसके बाद हम आपको अर्थ बताएंगे। अथ चित्तं समाधातुं न शक्नोषि मयि स्थिरम् अभ्यास योगेन ततो माम इक्षाप्तुम धनंजय। अब देखिए यहाँ पर कैसे कहा है कि अथ यानी इसके बाद धनंजय, अथ इसके बाद कहते हैं कि यदि तुम किसको कहते हैं चित्तम समाधातुम ना शक्नोति, तुम अपने चित्त को मुझ में अगर नहीं, अब पहले उन्होंने कहा कि तुम अपने चित्त को मुझ में ही स्थापित करो, मुझ में ही स्थिर कर दो और अपनी बुद्धि को भी मुझ में ही प्रवेश करा दो, तो तुम मुझ में ही रहोगे, इसमें कोई संशय नहीं है। ऐसा उन्होंने अपने पांचवें श्लोक में कहा। हमने जो अंतिम अपना जो पहले पूर्वार्ध जो श्लोक पढ़ा था उसमें पढ़ा। अब इसके बाद उन्होंने कहा कि कहते हैं कि अथ अगर इसके बाद तुम अपने चित्त को समाधातुम स्थापित करने में ना शक्नोषि, तुम अपने चित्त को स्थापित नहीं कर सकते हो, मयि स्थिरम मुझ में ही स्थापित करने में अगर तुम असमर्थ हो, अभ्यास योगिन ततो माम इच्छा आप तुम धनंजय, तो कहते हैं कि जो तो अभ्यास योग को तुम प्राप्त करो, उसकी इच्छा करो, अभ्यास योग की तुम इच्छा करो, तो फिर तुम क्या करो, मुझको प्राप्त करने के लिए कहते हैं ततः, तत, ये ततो जो शब्द है किससे मिलकर बना है, उत्व संधि से, इसका अर्थ हो जाएगा ततः। तो उसके बाद तुम क्या करो, अगर तुम मुझ में ही स्थापित नहीं कर पा रहे हो ततः, तो तुम माम इच्छा आप तुम मुझको प्राप्त करने के लिए इच्छा आप तुम धनंजय, हे अर्जुन तुम तुम क्या करो, किसकी इच्छा करो मुझको प्राप्त करने के लिए। अब इसको हम थोड़ा अलग कर दें तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। माम मुझको, यहाँ पे इक्ष अलग निकले, माम को अलग किया हमने तो इक्ष अलग निकल आया और आप तुम अलग हो गया। तो उन्होंने कहा तो तुम ततः, तो फिर इसके बाद तुम मुझको प्राप्त करने के लिए किसकी अभ्यास योग के द्वारा इच्छा करो, अभ्यास योग की इच्छा करो। यानी अब अभ्यास योग किसकी बात बताई, बोले योग करो, वो भी कैसा अभ्यास योग। अभ्यास योग क्या होता है कि भगवान का निरंतर जब ध्यान करते हैं हम, अपने योग का अर्थ क्या होता है, एकाग्रचित करना, अपने मन को, मन के साथ में अपनी इंद्रियों को, हमारी ज्ञानेंद्रियां होती हैं, आंखें, कान, नासिका, जिह्वा, त्वचा, ये फाइव सेंस ऑर्गन जो कहते हैं ना, है ना। और हमारे हेल्पिंग ऑर्गन्स कौन कौन से होते हैं, हमारे हाथ होते हैं, हमारे पैर होते हैं, है ना, और भी हमारे ऑर्गन्स होते हैं। ये सारी चीज़ें जो होते हैं भाई, हमारी पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं और पांच कर्मेंद्रियां होती हैं, ठीक है।
भाई कुछ अंदर हमारे भाई भोजन ग्रहण करने के लिए भी होती हैं, कुछ निष्कासित करने के लिए होती हैं। तो इस प्रकार से हमारी पांच ज्ञानेंद्रियां और जो कर्म इंद्रियां होती हैं, ये अपने अपने कर्मों का निग्रह कर दें, ये अपने अपने कामों को छोड़ दें। एक जगह ध्यान की अवस्था में बैठ करके अगर तुम अपने चित्त को पूर्ण रूप से, भाई चित्त को कहीं पे भी एकाग्र कर लेना योग कहलाता है। तो उन्होंने कहा अभ्यास योग की, की तुम इच्छा करो। अगर तुम मुझ में स्थापित नहीं कर पा रहे हो, समाधा तुम ना शक्नोसि, तो अथ तुम अब इसके बाद यदि तुम चित्तम अपने चित्त को समाधा तुम ना शक्नोसि, समाधुत तुम स्थिर नहीं कर पा रहे हो, मई स्थिरम मुझ में स्थिर नहीं कर पा रहे हो, तो फिर क्या करो, तो फिर तुम क्या करो, ततः तो इसके बाद माम आप तुम मुझको प्राप्त करने के लिए तुम अभ्यास योगेन इच्छा, अभ्यास योग के द्वारा इच्छा करो। ठीक है, तो तुम अभ्यास योग का मार्ग अपनाओ। उन्होंने ये भी कहा, उन्होंने कहा नहीं कर पा रहे तो किसके द्वारा करो, तो किसके द्वारा मुझ में अपने मन को स्थिर करो, अभ्यास योग के द्वारा। अभ्यास करोगे, उस योग का बार बार अभ्यास करोगे, बार बार मेरा चिंतन करोगे, बार बार मेरा मनन करोगे, तो उस अभ्यास योग के द्वारा तुम मुझ में स्थिर कर पाओगे। ठीक है, मुझको तुम प्राप्त कर पाओगे। ठीक है, तो हमारा अन्वय क्या बना है कि धनंजय अथ यदि तुम चित्तम मयि स्थिरम, तुम चित्त को मुझ में स्थिर समाधा तुम ना शक्नोति, तुम मुझ में स्थिर नहीं कर पा रहे हो, ततः तो फिर माम मुझको अभ्यास योगिन आप तुम इच्छा, तो तुम मुझको अभ्यास योग के द्वारा प्राप्त करने की इच्छा करो। ठीक है, यदि तुम कहते हैं अथ अगर तुम चित्त को मुझ में स्थिर करने में स्थिर करने में समाधा तुम ना शक्नोति, तुम स्थिर करने में समर्थ नहीं हो, समाधा तुम ना शक्नोति, समर्थ समर्थ अगर नहीं हो तो फिर मुझको अभ्यास योग के द्वारा आप तुम इच्छा प्राप्त करने की तुम इच्छा करो। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, श्लोक हो गया, इसका अन्वय हो गया। इसके बाद सरलार्थ में कहेंगे कि हे धनंजय, यदि तुम अपने चित्त अर्थात मन और बुद्धि को मुझ में स्थापित करने में समर्थ नहीं हो, समाधा तुम ना शक्नोति, समर्थ नहीं हो, तब तुम मुझे तब तुम मुझे क्या करो, तो कहते हैं ततः माम, तो फिर माम मुझको तुम अभ्यास योगेन, अभ्यास योग से ही प्राप्त करने की आप तुम इच्छा करो, तो तुम फिर मुझको अभ्यास योग से प्राप्त करो। नहीं तो हर कर्म अगर तुम मुझ में समर्पित कर दोगे तो, तो तुम मुझ में निवास करोगे ही, ये तो उन्होंने पहले ही कह दिया। और अगर नहीं कर पा रहे हो तो तुम अभ्यास योग के द्वारा मुझको प्राप्त करने की इच्छा करो। ठीक है, ना शक्नोसी नहीं कर सकते हो। अब यहाँ आप तुम यानी प्राप्त करने के लिए धनंजय यानी अर्जुन को कहा है। ठीक है, भावार्थ देखेंगे कि अत्र भावो अयम, यहाँ पे भाव यह है कि ईश्वर प्राप्ति अनेक मार्गाः सन्ति, ईश्वर प्राप्ति के अनेक मार्ग हैं। तत्र अब उनमें स्वचित्त पूर्णतया, जबकि ये हमारा जो इस प्रकार से जो यहाँ तक बना हुआ है, ये वाला जो भावार्थ है आपके पांचवें श्लोक से भी मिलता जुलता है, क्योंकि जैसे तीन और चार का एक युग्म है, इसी तरह से पाँच और छः का भी एक युग्म है, लेकिन एक एक श्लोक अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए हमने एक साथ में ना पढ़ा के आपको अलग अलग बताया है। तो आपको आधा भावार्थ वहाँ का भी मिलेगा इसमें, क्योंकि जब तक हम उसको नहीं समझाएंगे तब तक ये वाला समझ में कैसे आएगा। हमने पांचवा आपको समझाया कि भगवान ने क्या कहा, तुम अपने मन को, अपने चित्त को मुझ में स्थिर करो, अपनी बुद्धि को मुझ में प्रवेश कराओ, तो तुम मुझ में ही निवास करोगे, इसमें कोई संशय नहीं, संशय नहीं है। लेकिन अगर ऐसा नहीं कर पा रहे हो, अगर तुम मुझ में चित्त को स्थापित नहीं कर पा रहे हो, तो अभ्यास योग के द्वारा मुझको प्राप्त करने की इच्छा करो। तो पांचवा और छठवां क्या है, दोनों साथ के श्लोक हैं, ठीक है। तो इसका भावार्थ अगर आधा आधा बताएंगे तो समझ में नहीं आएगा। वैसे हमने आधा उधर बता दिया है, फिर भी इधर आपको पांचवे के साथ में छठवां समझाएंगे तो जल्दी समझ में आ जाएगा कि अत्र भावो अयम, यहाँ पे भाव ये है कि ईश्वर प्राप्ति अनेक मार्ग सन्ति, ईश्वर प्राप्ति के तो अनेक मार्ग होते हैं। तत्र लेकिन वहां पे स्वचित्त पूर्णतया, अपने चित्त को पूर्ण रूप से ईश्वरे, ईश्वर में ही समर्प्य, समर्पित करके, इंद्रियाणि नियम में, इंद्रियों का नियमन करके, इंद्रियों को वश में करके, सर्व प्राणीनाम हितम कृत्वा, सभी प्राणियों का हित करके, ईश्वर प्राप्तुम, ईश्वर प्राप्त करने की, प्राप्त किया जा सकता है, ईश्वर को प्राप्त किया जा सकता है। अथ साधकः, लेकिन अगर साधक एतत् कर्तुम असमर्थः, लेकिन अगर साधक ऐसा करने में असमर्थ हैं, भवेत अगर होते हैं, तदा तो फिर उन्हें अभ्यास योगेन अर्थात पौनः पुण्येन, अर्थात फिर उनको अपने अभ्यास योग के द्वारा भगवत भजनेन, भगवत भजन का करें, पुण्य का पुण्य अर्जन करें, भगवत भजन के द्वारा नाम जपादि भीश्च ईश्वर प्राप्तुम शक्यते। अभ्यास योग क्या हुआ, बोले ऐसा योग जिसमें हम भगवान के पुण्य करें, भगवान के लिए पुण्य करें, भगवान का भजन करें, नम नाम का जप आदि करें, उसके द्वारा भी ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। भाई जब आप इन बाकी चीज़ों को करने में असमर्थ अगर आप हो रहे हैं तो फिर आप पुण्य कर्मों को करें, भगवत भजन करें, नाम स्मरण करें। तो भाई जब बार बार नाम स्मरण करेंगे तो हमारा चित्त अपने आप ही उस अभ्यास के द्वारा अपने आप ही ईश्वर प्राप्ति की ओर पहुंच जाएगा। ठीक है, तो यहाँ भाव ये है कि ईश्वर प्राप्ति के अनेक मार्ग हैं। अपने चित्त को पूर्णतः ईश्वर में समर्पित करके, अपनी इंद्रियों को वश में रखते हुए सभी प्राणियों का हित करके ईश्वर को प्राप्त किया जा सकता है। यदि अब इस वाले का भावार्थ ये निकल रहा है कि यदि साधक ऐसा करने में असमर्थ हो तो अभ्यास योग से भी ईश्वर को प्राप्त किया जाए, ठीक है, किया जा सकता है या किया जाए। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं संधि विच्छेद, जिसमें कि माम इक्षा आप तुम, हमने माम इक्षाप्तुम जो लिखा हुआ है, माम इक्षाप्तुम, तो माम को अलग किया तो इक्ष अलग निकल आया और आप तुम अलग निकल के आ जाएगा, ठीक है। बाकी तो देखिए और हमारे जो शब्द हैं इसमें बाकी किसी में संधि और हुई नहीं है, सिर्फ यहीं पर हुई है। एक यहाँ पर और हुई है, हम आपको बताए दे रहे हैं। ततो जो है, ततो तो जो तत् जो शब्द है ओ की मात्रा है वो विसर्ग से आई है। तो यहाँ पे अगर आपके सामने कोई शब्द इस प्रकार से पूछ लिया जाए कि ततो माम मामिक्षातुम जो लिखा हुआ हो तो इसको किस प्रकार से लिखेंगे आप, मामिक्षाप्तुम लिख देंगे, लेकिन ये तत्व का आप ततः बना देंगे। आप ये नहीं सोचिएगा कि इसको तोड़ना है, अगर सबको साथ में दे दें तो ततः को अलग कर देना, माम को अलग कर दीजिएगा, इक्ष को अलग कर दीजिएगा और आप तुमको अलग कर दीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके सारे शब्द का हमारा विग्रह हो जाएगा ततः, माम, इक्ष और आप तुम। ये आपके क्या हो जाएंगे, चार शब्द निकल कर आ जाएंगे यहां से, ठीक है। तो इस प्रकार से भी यहाँ पर भी आप संधि कर देंगे, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम यहाँ पर, हमने आपको बता ही दिए कि और बाकी की हमारी कहीं पर और संधि आई नहीं है, दो जगह ही आई थी तो हमने आपको बता दिया। अब देख लेते हैं अपने शब्दों को कि माम कहाँ से आया है, द्वितीया के एक वचन से अस्मद के शब्द रूपों से, और चित्तम, चित्त का प्रथमा विभक्ति और द्वितीया विभक्ति। अब देखिए चित्तम जो शब्द है, चित्त जो शब्द है वो प्रथमा में भी चित्तम बनता है और द्वितीया में भी चित्तम बनता है, ठीक है। को का अर्थ निकल रहा है, भाई को का निकल रहा है तो द्वितीया कह देंगे हम उसको, ठीक है। और भाई केवल नाम अर्थ हो रहा होता तो हम उसको प्रथमा कह देते। जैसे हम फल को नहीं कहते कि फलम को चाहे प्रथमा में कह दो तब भी फलम होगा, द्वितीया के अंदर तब भी फलम होता है। धातु देख लेते हैं शक्नोसी, इसमें शक मूल धातु है, शी जो लगा हुआ है कहाँ से आता है, लट लकार से, शी कहाँ, मध्यम पुरुष एक वचन से। इक्ष, अब देखिए इसमें कोई परिवर्तन नहीं दिखाई दे रहा है इक्ष में, तो इश मूल धातु होती है, लोट लकार में मध्यम पुरुष के एक वचन में रूप बनता है जिसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। चलिए अब देख लेते हैं समाधातुम, तो सम आ और देखिए सम आ और धा मूल धातु है, सम और आ दो उपसर्ग लगे, धा मूल धातु में तुमन प्रत्यय से समाधातुम बन गया, और आप तुम कहाँ से बना, आप मूल धातु में तुमन प्रत्यय लग जाने से, ठीक है। तो जहां प्रत्यय आया है वो बता दिए हमने, शब्द रूप किस किस के हैं वो बता दिए, शब्दों का परिचय करवा दिया, धातु का परिचय करवा दिया, संधि बता दी, समास आया नहीं है इसलिए हमने उसको छोड़ दिया, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम अपने अगले श्लोक पर।
अभ्यासे अप्यसमर्थो असि मत्कर्म परमो भव, मदर्थमपि कर्माणि कुर्वन् सिद्धम अवाप्स्यसि। अब देखिए कहते हैं अभ्यास से यानी अभ्यास में, ठीक है। अब यहां से हम हर एक शब्द को अभ्यास से अप्यसमर्थो असि, पहले हम इस शब्द को क्या कर लेते हैं, विग्रह कर लेते हैं। अगर हम हर एक शब्द का विग्रह कर लें तो फिर वो शब्द अपने आप अपना अर्थ आपको दे देगा। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, अभ्यास से अप्यसमर्थो असि मत कर्म परमो भवः मदर्थमपि कर्माणि कुर्वन् सिद्धम वाप्स्यसि। अब देखिए यहाँ पे हमने अभ्यास को किया अलग किया, कहाँ से किया हमने, ये दो अवग्रह के चिन्ह देखे, इनको सबसे पहले आ में परिवर्तित किया। आ जैसे ही अगर आपको कहीं पर भी बीच में अवग्रह का चिन्ह दिख रहा हो, उसके पहले या तो ए की मात्रा लगी होगी या फिर ओ की मात्रा लगी होगी, ये दो नियम से बनते हैं, ध्यान रख लीजिए। ए की मात्रा अगर लगी है तो आपको कुछ नहीं करना है, ए की मात्रा के शब्द को जस का तस लिखा रहने देना है, जैसा का तैसा, और अवग्रह को आ में बदल देना। और अगर यदि आपको अवग्रह के चिन्ह के पहले ओ की मात्रा दिख रही है तो उसको आप क्या कर लीजिए, विसर्ग में बदल दीजिए और उस शब्द को इस प्रकार से लिख दीजिए। दोनों नियम बता दिए। तो अवग्रह का चिन्ह जहां पर भी दिखे, दूसरी संधि कौन कौन सी, पूर्व रूप संधि लग रही है, ए की मात्रा होती है तब पूर्व रूप संधि का नियम लगता है, और ओ की मात्रा लग रही होती तो हमारी कौन सी उत्व संधि का नियम लगा हुआ होता है, विसर्ग की उत्व संधि का। तो यहाँ पे हमने कर दिया अ बना दिया, अब और इसको भी आ बना दिया, ठीक है, इन दोनों को हमने आ बना दिया। तो अब हमारे सामने जो शब्द आया वो क्या आया, अभ्यास से हो गया। अब इसको हमने कह दिया अप्यसमर्थो, और असमर्थो के बाद फिर कह दिया हमने असी, ठीक है। अब अभ्यास से अप्यसमर्थो असी, यानी अभ्यास में ये तो हमें समझ में आ गया कि अभ्यास शब्द अकारांत शब्द है, बालक जैसे इसके रूप बनेंगे तो सप्तमी में रूप बना इसका अभ्यास से, अर्थ निकला अभ्यास में, क्योंकि सप्तमी है विभक्ति तो उस शब्द में मैं पर का अर्थ जुड़ जाना है। ये हो गया अभ्यास से। अब असी यानी हो, असी का अर्थ क्या हुआ, हो, ठीक है। तो अब ये लिखा हुआ है अप्य समर्थ हो। अब समर्थ तो फिर भी हमें समझ में आ रहा है, लेकिन अप्य शब्द का हमें अर्थ नहीं समझ आ रहा कि ये कहाँ से आया। तो इसको हम कहेंगे कि ये जो परिवर्तन है, जो अप्य कहाँ से आ सकता है, तो इसमें हम कोई संधि विच्छेद का कोई नियम ढूंढ ले।
तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है? य। हमने आपको बताया कि चार वर्ण आपको य, र, ल, व। कौन कौन से चार वर्ण? य, र, ल और व। अगर ये चार वर्ण आपको पूरे दिखे यानी स्वर से युक्त दिखे तो समझ जाइएगा कि यहाँ, और पूरे होने के साथ साथ इनके पहले आपको आधा व्यंजन दिखे, कोई भी, कोई भी आधा व्यंजन हो, बस हम ये नहीं कह रहे कि यही एक कोई किसी एक व्यंजन का नाम ले रहे हैं, नहीं, कोई भी वर्ण कोई भी व्यंजन आधा हो समझ लेना कि वो निश्चित ही वो कैसा बना हुआ है, बोले यण संधि का उसमें नियम लगा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, अब इनको थोड़ा यहाँ रख लेंगे क्योंकि हम यहाँ पे इसको विच्छेद करके आपको बताने वाले हैं। अब ये लिखा है अप्य समर्थो। अब समर्थो को जैसे ही हमने आ को अलग किया तो ओ की मात्रा को अब हम विसर्ग में बदल दें तो ये हो जाएगा अप्य समर्थ। तो यहाँ पर भी हमने कर दिया अप्य समर्थ। भाई जो जितने सरल होते जाएं उन सब शब्दों को हमें सरल करते जाना है, अर्थ तो फिर अपने आप ही निकल आएगा, अन्वय करने में देर नहीं लगेगी, लेकिन शब्द तो आ जाए समझ में। समर्थ तो हमें समझ में आ रहा है, अब हम देख लेते हैं इसको समर्थ को अलग रख दिया हमने, इन या को उठा लेते हैं सबसे पहले, उस या र ल व जो स्वर से युक्त उसको उठा लो, उसको उठा के उसमें से सबसे पहले स्वर को अलग निकालो। जैसे ही स्वर अलग निकले उसको पीछे वाले शब्द को दे के अपना एक शब्द पूरा कर लीजिए। तो ये हो गया हमारा असमर्थ, बन गया। अब इसका क्या करें, बोले ये अब आधा बचा हुआ है या आधा हो गया है, अब इसका क्या करें, य य र ल व परिवर्तन होते कहाँ से हैं, तो कहेंगे यण संधि से होते हैं। ई का य बन जाता है, उ का व बन जाता है, री का र बन जाता है और री का ल बन जाता है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, जब संधि की थी तब तो हमने ई का या बना दिया था, लेकिन विग्रह करेंगे तो या से फिर से उसके पहले रूप में आ जाएगा और ई में परिवर्तित हो जाएगा। तो पहले हम या को ई में बदल के देखेंगे, अगर ई से काम नहीं चलता है तो इसके हम फिर दीर्घ स्वर को उठा लेते हैं। पहले ह्रस्व से बनाते हैं, मतलब पहले हम छोटी ई का प्रयोग करते हैं, नहीं होता है तो फिर बड़ी ई ले लेते हैं। ऐसा हर एक स्वर के संग में कर सकते हैं हम। तो पहले हमने छोटी ई से कहा कि चलो भाई जुड़ जाओ यहाँ पर पा में आकर, तो वो उसने कह दिया अपि, और जैसे ही अपि बना तो ये हो गया अपि असमर्थ। तो ये हमारे सामने दो शब्द निकल के आ गए कि नहीं आ गए। अब हम अपि असमर्थ को अगर यहाँ पर अपि असमर्थ लिख दें तो आपको एक एक शब्द का अर्थ सही आ जाएगा। तो क्या कह रहे हैं भगवान? भगवान कह रहे हैं कि हे धनंजय, हे पार्थ को संबोधित करते हुए कहते हैं कि अभ्यास में भी अगर तुम असमर्थ हो, अगर तुम अभ्यास करने में भी असमर्थ हो, पहले उन्होंने कहा कि तुम क्या करो, अभ्यास करो। किसका? योग अभ्यास। योग अभ्यास यानी हमारे नाम का जप का तुम बार बार जब अभ्यास करोगे तो स्वयं तुम हमारी भक्ति को प्राप्त कर लोगे, मुझको प्राप्त कर लोगे। लेकिन फिर आगे उन्होंने क्या कहा, अगर अभ्यास में भी, अभ्यास अभ्यास में भी अगर तुम असमर्थ हो तो फिर क्या करो, कहते हैं मत कर्म परमः भव। ओ की मात्रा को फिर से बदल दीजिए विसर्ग में, क्योंकि ओ की मात्रा स्वयं कभी नहीं आती है, किसी विभक्ति में कभी नहीं आती है। कब आती है? उत्व संधि के नियम से आती है या फिर बीच में गुण संधि के नियम से आती है। तो यहाँ कहा मत कर्म परमः भव, यानी मेरे लिए तुम सारे कर्मों में पारायण हो जाओ, जो भी काम करो वो तुम मेरे लिए करना शुरू हो जाओ। अगर तुम ऐसा कर लेते हो, भव यानी हो, तुम क्या करो, मेरे लिए कर्म परम हो जाओ, यानी मेरे लिए तुम सारे कर्मों को करने लगो। अगर ऐसा करने, करने लगोगे तब भी तुम मुझको प्राप्त कर लोगे। तो आगे देखिए क्या कह रहे हैं, तो ये आपका सही समझ में आ गया। इसका अर्थ क्या हुआ, अभ्यासे अपि असमर्थः असि मत कर्म परमो भवः। अगर तुम अभ्यास में भी अगर असमर्थ हो रहे हो तो सारे कर्मों को मेरे लिए करना शुरू कर दो, सारे कर्म मुझ में पारायण कर दो। अब मदर्थम अपि, अब मदर्थ देखिए मत अर्थम अपि शब्द से ये मिलकर बना है, तो हम इसको मदर्थम को अलग करेंगे और अपि अलग हो जाएगा। सारे शब्दों को अलग करें तो मत अर्थ अलग, दा को अलग कीजिए, आ निकल आएगा तो ये अर्थम हो जाएगा, ठीक है, अर्थम हो जाएगा। फिर इसके बाद हमारा मां हलंत किया तो अपि हो जाएगा। मत अर्थम अपि यानी मेरे लिए भी कर्माणि कुर्वन, कुर्वन करते हुए सिद्धिम अवाप्स्यसि, तो तुम अगर मेरे लिए अगर तुम सारे मेरे लिए भी अगर तुम कार्यों को सारे कार्यों को अगर तुम कुर्वाणी कुर्वन करते हो तो सिद्धि सिद्धिम सिद्धि को अब आ, जैसे ही माँ को हलंत करेंगे तो यहाँ हो जाएगा अवाप्स्यसि, तो तुम अपने आप ही सिद्धि यानी सफलता को प्राप्त कर लोगे। सारे कर्मों में मतलब जो भी कर्म कर रहे हो वो मुझ पर पारायण होकर करो, यानी मेरे लिए करो। अगर तुम मुझ में ही पारायण हो जाओगे और मद अर्थ मत अर्थ मेरे लिए ही मेरे लिए ही सारे कर्मों को करते हुए तुम सिद्धि सिद्धिम, यहाँ पे ना को अलग कीजिए, कुर्वन अलग हो जाएगा हमारा, कुर्वन अलग हो जाएगा, फिर यहाँ हो जाएगा सिद्धिम, सिद्धिम माँ को फिर से अलग किया तो ये हो जाएगा अवाप्स्यसि, अवाप्स्यसि।
यानी तो तुम मुझको प्राप्त कर लोगे। ठीक है, अगर मेरे लिए भी, मेरे लिए भी तुम कार्यों को करते हुए, मेरे लिए किए हुए कार्यों को करते हुए भी तुम सिद्धि को प्राप्त कर लोगे, ऐसा भगवान ने कहा। ठीक है, तो चलिए अब इस प्रकार से हमारा भाई ये तो हमने आपको सारे शब्दों का अर्थ बता दिया। अब इसका अन्वय कैसे लगाएंगे? कहेंगे अभ्यासे अपि असमर्थः असि मत कर्म परमः भव। अगर तुम अभ्यास में असमर्थ हो रहे हो तो मेरे लिए क्या करो, तुम कार्य करने में पारायण हो जाओ। मदर्थम, अगर मेरे लिए भी तुम क्या करते हो, कर्माणि कुर्वन, कर्मों को करते हुए तुम करते हुए भी तुम सिद्धि को प्राप्त कर लोगे। अगर ऐसा नहीं है कि अगर तुम ध्यान योग करोगे तभी मुझको प्राप्त करोगे, अगर तुम सारे कार्यों, कार्यों को करने में जो पारायण हो रहे हो वो मेरे लिए ही करो और मेरे लिए ही अगर सारे तुम काम करोगे तो निश्चित सिद्धि को प्राप्त कर लोगे। मेरे लिए कार्य करते हुए तुम सिद्धि यानी सफल हो जाओगे, यानी ईश्वर प्राप्ति तुम्हें हो जाएगी। तो ये ईश्वर प्राप्ति का यहाँ पर क्या बताया भगवान ने, रास्ता बताया। ठीक है, तो यही इसका अर्थ बना कि यदि तुम अभ्यास योग में भी स्वयं को असमर्थ समझ रहे हो तो मेरे लिए कर्म करने में पारायण हो जाओ, मेरे लिए कर्म करते हुए तुम सफलता को अवश्य प्राप्त कर लोगे। ठीक है, चलिए अब चलते हैं हम थोड़े अपने शब्दार्थ। अब देखिए पहला लिखा है मत कर्म परमः। वैसे तो हम हर एक शब्द का पहले ही आपको अर्थ बता चुके हैं, लेकिन फिर भी थोड़े से लिख लीजिए, नहीं तो क्या होता है कि लगेगा कि पता नहीं क्या अर्थ था, हम तो भूल गए। तो मेरे लिए कर्म में लगे हुए, ठीक है ना, मत कर्म परमः यानी मेरे लिए, मत यानी मेरे लिए, कर्म तो अलग हो गया, यानी काम जो भी कर रहे हो वो सारे कर्म उसमें लगे हुए, पारायण करते हुए। ठीक है, मदर्थम मत अर्थम, मदर्थम शब्द हमने बताया था कि किससे बन मिलकर बना है, मत और अर्थम। मत का अर्थ होता है मेरे और अर्थम का हुआ के लिए। ठीक है, तो मेरे लिए। सिद्ध में यानी सफलता को, सिद्धि को, अब अवाप्स्यति यानी प्राप्त करोगे। ठीक है, तो भावार्थ इसका संस्कृत में हम लिखेंगे कि परंतु यदि त्वम योगम, भगवान कह रहे हैं कि यदि त्वम योगम कर तुम अपि ना शक्नोसि, लेकिन परंतु अगर तुम योग करने के लिए भी कैसे करने में सफल नहीं हो पा रहे हो, नहीं कर सकते हो, तर्हि तो फिर केवलम मम कृते, तो फिर केवल मेरे लिए ही कार्यम कुरु, तो फिर सारे कार्य तुम मेरे लिए करो। ईश्वर एव कार्यम करोति इति चिंतित्वा सर्वाणि कर्माणि तस्यैव कृते एव क्रियन्ते एव चिंतित्वा एतत् कृत्वा अपि, अपि माम ज्ञातुम शक्नोसि। कहते हैं कि अगर ईश्वर के लिए ही कार्य कर रहे हो ऐसा सोचते हुए सारे कार्यों को वैसे ही अगर उन्हीं के लिए करोगे तो फिर ऐसा चिंतन करते हुए ही तुम मुझको प्राप्त कर लोगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम बार दो बार हम जो इति चिंतित्वा लिखा हुआ है तो इसको हम हटा देते हैं कि दो बार चिंतन का हमारा सही नहीं बनेगा अर्थ। तो यहाँ पे इतना हमारा सही हो जाएगा कि अगर यदि त्वम, अगर तुम योग कर, तुम योग करने के लिए भी ना शक्नोसि, अगर तुम योग करने, योग भी नहीं कर सकते हो, तरही तो फिर केवलम मम कृते, तो फिर केवल मेरे लिए ही, एव का अर्थ क्या हुआ, ही, कार्यम कुरु, कार्य करो, ईश्वर एव, ईश्वर ही कार्यम करोति, अगर ईश्वर ही कार्य करते हैं, इति चिंतित्वा, ऐसा सोचकर, सर्वाणि करवाणि, सारे कार्यों को, तस्यैव कृते एव क्रियन्ते, उनके लिए ही अगर तुम करते हो तो एतत् कृत्वा, ऐसा करते हुए, ऐसा करके भी माम ज्ञातुम शक्नोति, तुम मुझ तक पहुंच सकते हो, मुझको जान सकते हो, मुझको प्राप्त कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ कि अगर तुम मत करते मेरे लिए, अगर तुमने मुझ में पारायण होकर कर रहे हो कि ये तो जो काम हो रहे हैं वो ईश्वर की मर्जी से ही हो रहे हैं, उन्हीं के द्वारा हो रहे हैं, और मेरे जो भी काम है वो मैं ईश्वर के लिए ही कर रहा हूँ, अगर ऐसे भी हमारे अंदर भाव आ जाता है तो भी सिद्धि यानी सफलता को प्राप्त कर लोगे, यानी तुम मुझको प्राप्त कर लोगे। तो यहाँ पे हिंदी में भावार्थ क्या लिखेंगे कि यदि तुम, किंतु यदि तुम अभ्यास योग में भी नहीं कर सकते हो तो केवल मेरे लिए ही कर्म करो, यह सोच कर के भगवान ही कर्म करने वाले हैं और सभी कर्म उनके लिए ही किए जा रहे हैं, यह करके भी तुम मुझको पा सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम सिर्फ इतना ही इस चीज को हटा देंगे क्योंकि दो बार हमारे कहने का कोई औचित्य यहाँ पे नहीं बैठता है, क्रियंते तक हो जाएगा और इस प्रकार से हमारा सही भावार्थ हो जाएगा। ठीक है, अब देख लेते हैं संधि विच्छेद। जैसा कि संधि में हमने आपको पहले भी बताया कि यहाँ पे अभ्यास ही अलग हो रहा है हमारा, एक ही मात्रा के बाद में जो अ अवग्रह है उसको अ में परिवर्तित कर देंगे। फिर अप्य जो लिखा हुआ है उसको हम यण संधि से अलग करके अपि असमर्थ बना देंगे, ओ की मात्रा को विसर्ग में बना के, क्योंकि उत्व संधि के नियम से लगा था, और असी अलग कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर भी आई हुई है हमारी मत कर्म परमो भव, तो ओ की मात्रा जो है वो विसर्ग से आई है उत्व संधि से, उसको हम अलग कर देंगे, वो भव हमारा अलग हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा पद देख लेते हैं कि अभ्यास शब्द जो है एक ही मात्रा सप्तमी विभक्ति के एक वचन से आई है, कर्माणि शब्द कर्मन शब्द है, प्रथमा विभक्ति के बहुवचन आए। ठीक है, अच्छा वही शब्द द्वितीय में भी बनता है। अगर हम केवल ये कह रहे हैं सारे कर्म, तो सारे कर्म अगर कहा जाए तो, तो प्रथमा विभक्ति एक वचन बहुवचन मानेंगे हम उसको, और अगर हम कहें कर्मों को, को का अर्थ बोलेंगे तो वही जो कर्माणि शब्द है वो अपना रूप बताएगा कि मैं कर्माणि प्रथमा का ना बन के मैं द्वितीय के रूप का बना हुआ हूँ। ठीक है, तो अर्थ की बात है कि अगर साधारण केवल कर्मों का नाम बताया जा रहा हो कि ये सारे कर्म भगवान कर रहे हैं, तो ये सारे कर्म, कर्म केवल नाम था, तो वहां पे प्रथमा विभक्ति मानेंगे हम उसको। लेकिन कहे सारे कर्मों को हम करें तो फिर जो को शब्द लगेगा वो द्वितीय विभक्ति का अर्थ बताएगा, ठीक है ना। तो हमने ये आपको इसलिए बता दिया। जैसे फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, प्रथमा के भी, प्रथमा के बहुवचन में बनता है, द्वितीय के भी बहुवचन में बनता है। अब एक जगह फल कहते हैं कि ये फल हैं, ये दो फल हैं, बहुत सारे फल हैं। एक जगह तो केवल उनकी पहचान बताई गई, उनका नाम बताया गया, और दूसरी का बात दूसरी जगह हमने कहा, हमने कहा ये तानी फलानी, तो इसका अर्थ हुआ कि ये फल है। और अगर हमने कह दिया बालकः फलानी खादती, तो इसका अर्थ हो जाएगा कि बालक फलों को खाता है। तो एक जगह केवल फल, केवल नाम बता रहे थे, और दूसरी जगह हो गया था कि वो कर्म बन गए थे कि फलों को, फल के संग में को का अर्थ जुड़ गया था। तो है तो फलानी शब्द ही दोनों जगह, लेकिन दोनों में अर्थ किसकी वजह से बदल गया, विभक्ति की वजह से, ठीक है। तो बता दिया हमने इसलिए आपको। अब देख लेते हैं असी शब्द कहाँ से आया है। असी जो हमारी धातु है कहाँ से आई है, अस धातु से, ठीक है। सी कहाँ लगता है, मध्यम पुरुष एक वचन में, वो भी लट लकार में। तीतः अंति सी थ थ, सी कहाँ आता है लट लकार के प्रत्ययों में जब हमने पढ़ाया हुआ है, तो मध्यम पुरुष के एक वचन में सी आता है हमारा। भव, भू धातु है। अब भव, भू का भव में परिवर्तन होता है, ये सर्व सब विदित है। भू धातु, भू का अर्थ होता है होना, ठीक है, और भू का अर्थ क्या होता है, होना। जब उसके रूप बनाए जाते हैं तो क्या बन जाता है, भू का भव में परिवर्तन हो जाता है। लेकिन यहाँ पे भव में कोई परिवर्तन ही नहीं दिख रहा है, बस केवल हलंत हट गया। तो ऐसा कब होता है, लोट लकार में होता है, मध्यम पुरुष के एक वचन में होता है कि नहीं। गच्छ धातु है, गच्छ का गच्छ ही लिखेंगे हम, कहते थे त्वम गच्छ यानी तुम जाओ, त्वम पठ, बस ये जो हलंत है वो हट जाता है। त्वम पठ की जगह त्वम पठ हो जाएगा, त्वम गच्छ की जगह त्वम गच्छ हो जाएगा, ठीक है। जो आधा वर्ण था वो पूरा हो जाता है, बस इतना परिवर्तन होता है। कहाँ पे, लोट लकार में। लोट लकार का मध्यम पुरुष का एक वचन का रूप बनता है, तब इस प्रकार का परिवर्तन होता है। अब अब लिखा हुआ है अवाप्स्यसि, अब, अब इसमें देखिए जो मूल धातु है वो है आप। अब इसमें क्या है, उपसर्ग लगा है। अब को जैसे ही अलग कीजिए तो यहां से आप मूल धातु होती है, आप यानी प्राप्त करना होता है, ठीक है। आप वो वाला नहीं है जो हम हिंदी में बोलते हैं कि आपने ऐसा किया है, यहाँ पे जो आप जो धातु है उसका अर्थ होता है प्राप्त करना, ठीक है। और प्राप्त करना हो गया। और स्य सी, स्य कहाँ आता है, स्य कहाँ आता है, भविष्य काल में, तो हमने कहा लिट लकार है। सी कहाँ अंतकाल आएगा, हम एक एक से देखते हैं तो अब उपसर्ग हो गया, आप मूल धातु हो गई, स्य आ गया लट लकार से, और जो सी लगा है स्य सी, सी कहाँ से आया, बोले कहेंगे ये सी जो है तीतः अंति सी थ थ, वो बोले मध्यम पुरुष के एक वचन में आता है, तो लिट लकार के मध्यम पुरुष के एक वचन से सी हमने बता दिया।
इस प्रकार से हम अपनी धातुओं का परिचय बता सकते हैं, ठीक है। समास देख लेते हैं, असमर्थ, समर्थ, किसी भी मूल शब्द के सामने अगर अ लगने से उसका विलोम शब्द आपको समझ में आ रहा हो तो उसका विग्रह करते समय कुछ नहीं करना है, आ को ना में परिवर्तित करके शब्द को अलग लिख देना है। आप कह देंगे असमर्थ तो आप कह देंगे न समर्थ। अब यहाँ पे अगर आपके सामने लिखा हुआ है अयोग्य, अयोग्य लिखा हुआ है, यहाँ पे आपके सामने असत्य लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है आपके सामने? अयोग्य लिखा हुआ है, आपके सामने असत्य लिखा हुआ है, आपके सामने अप्रसन्न लिखा हुआ है। तो आप क्या करेंगे? समास विग्रह करते समय कुछ नहीं करेंगे, इन आ को आप सिर्फ ना में परिवर्तित कर देंगे और शब्द को अलग कर देंगे। न योग्यः इति अयोग्यः, न असत्यः न सत्यः इति असत्य, न प्रसन्नः इति अप्रसन्नः। नए तत्पुरुष जो समास होता है वो करता क्या है? न जो होता है उसको अ में परिवर्तित करके और उस शब्द में जोड़ करके उसका विलोम बना देता है। और ये कौन सा होता है हमारा? नए तत्पुरुष समास, ठीक है, जो किसी मूल शब्द में आ को जोड़ करके उसका विलोम बना देता है, ठीक है। उसके सामने जो हमने ना लिखा है उसको आ में परिवर्तित कर देंगे। और इस प्रकार से याद रखिएगा, क्योंकि समास और संधि और शब्द धातु ये सब चीज़ें आपसे पूछी जाती है। सारी जो व्याकरण आती है, चाहे शब्द रूप की व्याकरण हो, धातु रूप की हो, संधि की हो, समास की हो, प्रत्यय की हो, आपकी पुस्तक में से ही बनती है और कहीं से नहीं बनती, ठीक है ना। भास्वती पुस्तक में जो आपके पाठ पढ़ाए जा रहे हैं और उसमें जो शब्द आए हैं और उनमें जो भी व्याकरण का प्रयोग हुआ है, व्याकरणिक जो शब्द आए हैं वो ही पूछ लिए जाते हैं और कहीं से नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है ना। अब मत कर्म परमः क्या हो गया, यानी मेरे, मत का मूल शब्द क्या आ रहा था कि मेरे कर्म, मेरे, मेरे कर्मों में परमः परायण हो जाओ, ऐसा ही अर्थ निकल रहा था। तो यहाँ पे हम मत को मम कर देंगे, कर्म, कर्म जो है वो उसको बहुवचन बना देंगे क्योंकि कर्म का बहुवचन छुपा हुआ है, तो कहेंगे मम कर्मणि, मम कर्मणि परमः, ये हमारा तत्पुरुष समास से अलग हो जाएगा, ठीक है। मत में भी षष्ठी विभक्ति लगा दी, कर्मणि को भी बहुवचन बना के परमः लिख दिया, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं प्रत्यय, जिसमें लिखा है कुर्वन। अब जहां पे अन शेष दिखाई दे, समझ जाना उसमें क्षत्रिय प्रत्यय लगा हुआ है। तो कुर, जो कुर दिख जाए, कर दिख जाए, तो समझना वो कौन सी धातु है हमारी, क्री धातु है। कौन सी है? कुर, कर, ऐसा कुछ भी आपको दिखाई दे, करोशी, कुरवन, कुरुत, जो, जो क्री धातु है वो अपने किसमें, क्री से अर में परिवर्तित हो जाती है। तो हमें कहीं कर दिखता है, कहीं कुर दिखता है, इस प्रकार से रूप दिखते हैं। तो वो होती मूल धातु कैसी है, क्री होती है।
ठीक है, जो कुर लिखा हुआ है उसको हमने क्री से किया, अब इसे अंत में हमें क्या दिख रहा है? अन, अन शेष दिखाई दे रहा है। वा को अगर अलग किया जाए तो वन से अन का बोध हो रहा है कि नहीं? कि वा को भी अगर आप तोड़ेंगे शब्द को तो वा में से अ निकलेगा और अन शेष दिखेगा। अन अगर शेष है तो वो क्षत्रिय प्रत्यय से आया। ठीक है, सिद्धिम जो छोटी की मात्रा आती है वो एक तिन प्रत्यय से आती है, सिद्ध हो जाएगा, सिद्ध में एक तिन प्रत्यय लगा देंगे, हो जाएगा सिद्धिम। ठीक है, चलिए तो अब चलते हैं हम अपने अगले श्लोक पर। क्या लिखा हुआ है? अथैतदप्यशक्तो असि कर्तुं मद्योगमाश्रितः सर्वकर्म फल त्यागम ततः कुरु यतात्मवान। तो देखिए कहते हैं अथई। अब अथई जो शब्द है तो अथ तो हमें समझ में आ ही रहा है। किसी भी श्लोक को हमें ऐसे बिल्कुल नहीं पढ़ना है कि हम सीधी कोशिश करें कि हमने इसको देख लिया, अर्थ को देख लिया और हमारा हो गया, नहीं। अगर ऐसे करेंगे तो कभी भी किसी श्लोक का अर्थ आप नहीं समझ पाएंगे। पहले श्लोक के जो शब्द हैं उनको तोड़िए, आप उनको तोड़ लीजिए, उनका विच्छेद कर लीजिए, अर्थ अपने आप निकल के आ जाएगा। तो कैसे कि यहाँ पे लिखा है अथई तदप्य शक्तो असि, तो यहाँ पे एक सीधा सीधा तो हमें चीजें दिखी रही है कि इसको तो हम असी कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो ये शक्तों की ओ की मात्रा विसर्ग में बदल सकती है, शक्तः हो सकती है, हो सकती है। ठीक है, तो अब हमने यहाँ से यहाँ तक का शब्द उठा लिया, क्योंकि असी को ज्यादा हमें मेहनत नहीं करनी पड़ी, तुरंत अलग हो गया अवग्रह का चिन्ह लेके। तो यहाँ पे हमने शब्द लिखा अथई तदप्य शक्तः। ठीक है, असी अलग लिख देंगे, अभी बाद में जब अर्थ स्पष्ट होगा तो अपन अलग लिख देंगे। तो यहाँ पे हमें दो जगह संधि का नियम समझ में आ रहा है। एक तो ऐ की मात्रा दिख रही है, एक यहाँ पे या दिख रहा है स्वरयुक्त और उसके पहले आधा व्यंजन लगा हुआ है। ठीक है ना, तो पहले हम ऐ की मात्रा को तोड़ के देखेंगे, भाई ऐ की मात्रा कहाँ मिलती? हमारी वृद्धि संधि में। किससे मिलकर बनते हैं? अ और अ और ए से। ठीक है, अगर जब हम ऐ की ऐ को तोड़ते हैं तो अ और ए से मिलकर के ऐ का मेल होता है, भाई विग्रह करते हैं तो आ और ए में उसको तोड़ देते हैं। अब लेकिन कभी-कभी जब हम अ और ए को अलग-अलग दोनों शब्दों को देते हैं तो कभी अगर काम ना चल पाए, अगर सही शब्द ना बन पाए, तो हम इनको दीर्घ भी कर सकते हैं, यानी इसको बड़ा आ भी बना सकते हैं और इसको ऐ भी बना सकते हैं। ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे पहले हम क्या करेंगे, इसको या इस शब्द को तोड़ लेंगे। तो ये हम कहेंगे अथ, था को अलग करेंगे, ऐ अलग निकालेंगे और यहाँ से हम कह देंगे तदाप्य शक्तः।
लिख दिया इसको। अब ऐ को तोड़ लेते हैं, ऐ को अ और ए से, अ और ए से तोड़े, पहले हम एक काम कर लेते हैं, ठीक है। तो अ इसको दे लेते दे, देंगे तो ये था हो जाएगा पूरा, कहेंगे अथ बन गया, अथ बन गया। अथ कैसे बना, अथ क्या होता है, कहेंगे अव्यय होता है। किसी चीज का प्रारंभ होता है, किसी वाक्य का जब हम प्रारंभ करते हैं तो अथ लगाते हैं, यानी इसके बाद यदि, ऐसी चीजें, ऐसा अर्थ हम निकालते हैं, लेकिन अथ जो होता है किसी वाक्य को प्रारंभ करने के लिए लगाया जाता है, ठीक है, अथ। तो कहेंगे ये हमारा ठीक बन गया। अब हम ए दे के देख लेते हैं इसको, तो ये हो रहा है हमारा ए तदाप्य। तो ए तद तो हमें ये मूल शब्द हमें दिख रहा है कि नहीं, कहेंगे हाँ ए तत् शब्द होता है और ए तत् का ए तद भी बनता है, किसमें, जब जशत्व संधि हो जाती तब। तो ए तदाप्य, ए तद से हमें समझ में आया कि ए तो ठीक है, ऐ लगा देते तो कोई सही नहीं होता, तो यहाँ ए तद भी हमारा सही शब्द हो गया। अब फिर से हमें दिख रहा है कि इसका हम कैसे विग्रह करके और इसको सरल कर लें। तो सरल करने के लिए हम इसमें फिर से इस या को तोड़ लेंगे, क्योंकि या स्वर युक्त है और उसके पहले आधा व्यंजन है, तो यहाँ पर हमारी यण संधि का नियम लग रहा है। तो हम ये इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले इस या को नीचे रख के इसका स्वर कर देंगे अलग। स्वर जैसे ही अलग होता है, पीछे वाले शब्द को तुरंत उसमें जोड़ दीजिए तो आपके सामने शब्द बन जाएगा अशक्तः, बन गया। अब इस या को ई में परिवर्तित कीजिए, पहले छोटी ई में करिए, तो ये ई इसमें जाएगी तो ये क्या हो जाएगा, ए तदापि। प में छोटी की मात्रा जब जुड़ी तो ये क्या हो गया, ए तदापि बन गया। ए तदापि अशक्तः हमारे सामने शब्द आ गया, इन दोनों को तोड़ करके। अब यहाँ पर भी हमें अपि का अंदर से निकल रही है बात कि इसमें अपि छुपा हुआ है, अपि यानी भी छुपा हुआ है, तो हम इनको फिर से अलग करेंगे तो द को अलग करके अपि अलग निकाल देंगे, ठीक है, अलग निकाल दिया हमने। अब यहाँ पे बढ़िया की मात्रा नहीं थी, ए तदप्य लिखा हुआ था, ठीक है ना, वो गलती से लिखी हुई थी, तो हमने इसको दा में से आ निकाला, दा में दा को हलंत किया, आधा किया तो स्वर बाहर निकल गया, तो ये हो गया एतदपि। अब एतद को अब मूल शब्द में अपने में परिवर्तित कर सकते हैं, कहेंगे एतत् यानी यह होता है, ठीक है। ता का दा में परिवर्तन जैसे तो संधि से होता है, जब संधि होती तब, लेकिन संधि विग्रह हो रहा है तो दा अपने ता में परिवर्तित हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हमारे सामने मूल शब्द क्या बना, दा को हमने कर दिया ता में परिवर्तित, तो ये हो गया अथ यानी यदि। इसके बाद एतत् अपि अशक्तः कहते हैं अथ यानी इसके बाद यदि, एतद ऐसा करने में भी, कैसा कर्तुम, कर्तुम लिखा हुआ है यहाँ पे अशक्तः, अब हम असी भी लिख देंगे और कर्तुम भी लिख देंगे, ठीक है।
कर तुम भी लिख देंगे। तो यहाँ पे अर्थ क्या निकलेगा? अथ यानी यदि एतत् अपि अशक्तः असि कर्तुम, यदि ऐसा करने में भी, करने के लिए भी तुम कैसे अशक्त हो, तुम ऐसा करने में भी अगर अशक्त हो, या यदि तुम ऐसा भी नहीं कर पा रहे हो तो क्या करो? तो कहते हैं ततः, तो फिर तुम क्या कर सकते हो? मद मद योगम आश्रितः। अब इसको भी तोड़ लेंगे, मद्योगम आश्रितः जो लिखा हुआ है मद्यो। अब ये जो द्यो होता है, द्य किससे मिलकर बनता है? द और या से मिलकर बनता है, तो हम इसको तोड़ लेंगे। तो क्या बनेगा हमारा? मद अलग हो जाएगा, योग अलग हो जाएगा, और फिर माँ को हलंत करेंगे तो योगम अलग हो जाएगा, और बड़े या की मात्रा निकल के आश्रितः अलग निकाल देंगे हम। सब संयोग से जुड़े हुए थे, ठीक है। तो दा को ता में परिवर्तित कर देंगे जब मूल रूप में बदल रहे हैं तो। मत योगम आश्रितः, तो भगवान कहते हैं कि अथ यानी यदि ऐसा करने में भी तुम अशक्त हो, तुम छुपा हुआ है, क्योंकि किससे कह रहे हैं? अर्जुन से कह रहे हैं, बार बार तो नहीं कहेंगे, तो एक बार तुम कह दिया, अब आगे की बात धनंजय से आगे कहते जा रहे हैं कि अगर तुम ऐसा करने के लिए भी अशक्त हो तो फिर क्या करते हैं? ततः, तो फिर क्या कर सकते हो? तो मत योगम आश्रितः, मेरे योग का आश्रय लेकर के, मेरा योग का आश्रय लेकर के फिर क्या करो तुम? सर्व कर्म फल त्याग, सारे फल, सारे कर्म के फल का त्याग कर दो। कुरु यानी करो, त्याग करो। कैसा हो करके? यतात्मवान। यतात्मवान किससे मिलकर बना है? यत आत्मवान, यत आत्मवान, आत्मवान कहते हैं यानी आत्मवान जैसा हो करके। आत्मवान क्या होता है? आत्म यानी वैसे जो हम हर जीव जो है वो आत्मा, आत्मवान होता ही है, होता है ना, आत्मा होती है उसके अंदर की नहीं होती है, लेकिन वो हो कैसा जाता है? विषयवान हो जाता है, <laughs> यानी विषयों के आश्रित हो जाता है। विषय यानी हमारी ज्ञान इंद्रियां और जो कर्म इंद्रियां हैं, हम आंखों से देख रहे हैं, कानों से सुन रहे हैं, मुंह से जिह्वा से स्वाद ले रहे हैं, नासिका से सूंघ रहे हैं, अपनी जो त्वचा होती है उसे स्पर्श करके हम अनुभव करते हैं, अपने कर्म इंद्रियों से हाथ पैर और आदि सब काम से अपने काम करते हैं। तो ये सारी इंद्रियां अपने अपने काम करती हैं, और ये काम कैसे काम करती हैं? मन जैसा बोलता है, आत्मा की बात नहीं सुनती, मन के वशीभूत हो जाती हैं। तो आत्मवान हम कब होते हैं? जब ये इंद्रियां मन की बात नहीं सुनती हैं। मन तो बड़ा चंचल होता है, वो तो भजन भी नहीं करता, वो तो भगवान का ध्यान नहीं करता। आप भगवान के सामने जाओगे दिमाग में कुछ और चल रहा होगा। आप हो सकता है आप भगवान के दर्शन करने के लिए जाएं और सामने दिख जाए आपको पंडित जी, तो आप भगवान के दर्शन छोड़ के वो पंडित जी की चोटी देख रहे हैं कि अरे भगवान, पंडित जी ने कैसी चुटिया बनाई हुई है, कैसी धोती पहनी हुई है, कैसे। तो आपका मन आपकी मन की इंद्रियां जो थी, आंखों से देखना चाह रहे थे, भगवान का दर्शन करना था, लेकिन वो ना करके आप किसका दर्शन करने लगे, किसी और का। आप दुनिया की और चीजों पे ध्यान, तो मन ने भटकाव कर दिया, तो वो क्या हो गए, आप मन के वशीभूत हो गए, आपकी इंद्रियां वहां हो गई। लेकिन जब ये इंद्रियां मन की बात ना सुन करके, भटकाने की बात ना सुन करके, वो मन और इंद्रियां सब आत्मा की ओर, आत्मा में जब प्रवेश कर जाते हैं, यानी आत्मा की बात सुनने लगती हैं। जब आत्मा की बात सुनते हैं तो आत्मा से हम परमात्मा तो तुरंत पहुंच सकते हैं, क्योंकि आत्मा परमात्मा का ही स्वरूप होता है। तो उन वो ही बात भगवान कह रहे हैं कि यदि तुम ऐसा करने में भी अशक्त हो रहे हो तो मत योगम आश्रितः, तो मेरे योग का आश्रय लेकर के और कैसे बन करके, यत आत्मवान, यानी आत्मवान जैसा हो करके क्या करो, सारे कर्म के फल का त्याग करो। तो तुम सारे कर्म का फल का त्याग कर दो, तब भी तुम मेरी शरण में आ जाओगे, ऐसा भगवान ने कहा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा अन्वय बनेगा अथ, यानी इसके बाद एतत् अपि कर्तुम अशक्तः असि, ऐसा करने में भी, यह करने में भी, यह भी करने के लिए तो अगर तुम अशक्त हो, यानी तुम शक्त नहीं हो, तुम नहीं कर पा रहे हो, ततः तो फिर तुम क्या कर सकते हो, मद्योगम, मत योगम, मेरे योग का आश्रय आश्रय ले करके यतात्मवान, आत्मवान हो करके, इंद्रियों को वशीभूत करके सर्व कर्म फल त्यागम कुरु, सारे फल के कर्म का तुम त्याग कर दो। तो सरलार्थ हमारा कैसे बनेगा, यदि आप ऐसा करने में भी असमर्थ हो तो मेरे योग की शरण लें और अपने सभी कर्मों के फल को आत्मसंयमी मन से त्याग दें। यानी इंद्रियों को वशीभूत करोगे तभी कर्म के फल का त्याग कर पाओगे, नहीं तो कर्म जैसे हम भगवान के लिए भी <coughs> सॉरी हम भगवान के लिए भी कर्म करते हैं, करते हैं ना, कैसे करते हैं? आज हमने इस बार पांच सोमवार व्रत किए और फल की इच्छा कर ली कि हमारी यहाँ नौकरी लग जाए या फिर हमारे यहाँ पे गाड़ी आ जाए या फिर हम ऐसा कर लें। हमने कर्म किया, ईश्वर के लिए किया, लेकिन ईश्वर की प्राप्ति का वर कभी नहीं मांगा, ईश्वर प्राप्ति नहीं मांगी, ईश्वर की शरणागति नहीं मांगी, ईश्वर को नहीं चाहा चाहा ईश्वर के लिए कर्म के फल को नहीं चाहा। हमने अपने फलों को दूसरा ही समझ लिया, हमने दूसरे अन्य चीज़ों की कामना की, और अन्य चीज़ों की जब कामना करते हैं तो हमारी तृष्णा बढ़ती जाती है कि अरे पांच सोमवार करने से हमारी गाड़ी आ गई तो अब हम दस करेंगे, अब हम सोलह करेंगे, अब हम ये भी करेंगे, अब हम वो भी करेंगे। तो सारे भगवान के लिए भी कर्म करते हो, लेकिन उसमें भी फल का त्याग करने की इच्छा रखो। अगर तुम अपनी इंद्रियों को वशीभूत करके कर्म के फल की अगर तुम क्या कर देते हो, त्याग कर देते हो, तब तो फिर भगवान का आश्रय आपको मिल जाएगा।
भगवान आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, अब हम शब्दार्थ बता देते हैं आपको। मद्योगम आश्रितः यानी मेरे योग अर्थात समत्व भाव को प्राप्त हुआ। समत्व तो तभी आता है ना योग में, जब हम सब चीजें समान तब आती हैं जब हम आत्मवत हो जाते हैं, जब हम मन की बात सुनना बंद कर देते हैं तो अपने आप से ही जो दुर्गुण होते हैं वो हमसे दूर हो जाते हैं। ठीक है, सर्व कर्म, कर्म फल त्यागम यानी सभी कर्मों के फल का त्याग। यत आत्मवान यानी मन और इंद्रियों को वश में करने वाले को यत आत्मवान कहते हैं, यत आत्मवान। ठीक है, समझ गए आप। अब आगे चलते हैं, संस्कृत का भावार्थ देख लेते हैं कि भावो अयम अस्ति। भाव यहाँ पर यह है कि यदत्र, यहाँ पर यह है कि <clears throat> विषयाकृष्ट चित्तः उपवास व्रतानुष्ठान आदीनि कर्माणि अपि आचरितुम असमर्थः असि तर्हि नियत चित्त सर्वेषां कर्माणां फलम विचार्य अविचार्य मह्यं समर्पय। अब आप क्या करो, वो कह रहे हैं कि अगर विषयादि, विषय आदि आकृष्ट चित्त, विषय को आकृष्ट, विषय जो है हमारे उनको क्या करके, उनके को चित्त से हटा करके, उपवास व्रत यानी विषयों से, यानी इंद्रियां हमारी सब जगह घूम रही हैं, उनके विषय से हटा करके, उनको हटा करके, खींच करके, उनके चित्त, अपने चित्त को विषयों से आकृष्ट करके, आकृष्ट यानी हटा करके, ठीक है, आकर्षित करके यानी हटा लेना, उधर से खींच लेना, यानी विषय आदि में, मतलब मन की आंखों का विषय क्या होता है, देखना होता है। तो हम क्या क्या नहीं देखना चाहते हैं, हम क्या क्या नहीं सुनना चाहते हैं, हम क्या क्या नहीं बोलना चाहते हैं, जिह्वा से क्या नहीं सुनना चाहते हैं, जिह्वा से क्या स्वाद नहीं लेना चाहते हैं। हर चीज़ें, हर एक इंद्रिया, इंद्रियों का अपना अपना विषय होता है। तो वहाँ से अपने चित्त को आकृष्ट खींच करके उपवास व्रत अनुष्ठान आदि, उपवास व्रत अनुष्ठान आदि जो भगवान के लिए आदि कर्म भी अगर करने में तुम असमर्थ हो तो फिर नियत चित्त, नियत चित्त सर्वेषां कर्माणाम, तो अपने चित्त को नियत करके, संयमित करके, वश में करके सारे कर्म के फलों को तुम क्या करो, बिना विचार किए मह्यम समर्पय, मुझे समर्पित कर दो। अगर ऐसा भी आप करते हो तब भी मुझको प्राप्त कर लोगे। तो भावार्थ यह है कि यदि आप इंद्रिय सुखों की ओर आकर्षित मन से व्रत, मन्नत आदि कर्मों को नहीं कर पा रहे हैं तो अपने समस्त कर्मों के फल की परवाह किए बिना स्थिर मन से मेरी शरण में आ जाओ। ठीक है, चलिए तो अब इसके संधि विच्छेद हमने आपको जैसा कि बता ही दिया था कि यहाँ पे अथ और एतत् शब्द हमारा अलग निकला, अप्य में से अपि अलग निकाला, शक्तो असी को हमने शक्तः असी कर दिया, यहाँ पर हमारी उत्व संधि का नियम लगा था।
यतात्मवान, यत और आत्मवान शब्द से मिलकर बना है। अब यहाँ पर पद परिचय देख लेते हैं कि अशक्तः और आश्रितः, ये दो हमारे शब्द आए हैं। कौन कौन से शब्द हैं? ये शब्दों से मिलकर बने हैं, मतलब ये हमारे कैसे प्रातिपदिक शब्द हो रहे हैं, संज्ञा शब्द बन रहे हैं। तो मूल शब्द अशक्त है, पुल्लिंग बनेगा, ये पुल्लिंग बन रहा है। अब अभी ये भी हम बताएंगे कि ये एक तो प्रत्यय से मिलकर बना हुआ है, ठीक है ना, पुल्लिंग में है, प्रथमा विभक्ति एक वचन में है। आश्रित भी, आश्रित तक हमारा कैसा अकारांत शब्द हो रहा है, पुल्लिंग बालक जैसे रूप है, तो आश्रितः जैसे बालकः प्रथमा के एक वचन में बनता है, तो इस प्रकार से ये आश्रितः बन गया। धातु देख लेते हैं, कुरु जो है वो हमारी क्री धातु है। कुरु कहाँ आती है? लोट लकार मध्यम पुरुष के एक वचन में। और असी जो है वही हमने अभी पहले भी आपको श्लोक के साथ में बताया था कि अस धातु लट लकार जो है मध्यम पुरुष एक वचन में सी थ थ का सी आ जाता है अस धातु में, ठीक है। समास देख लेते हैं, अशक्तः जैसे असमर्थः हुआ तो हम कहेंगे न शक्तः, नए तत्पुरुष समास। सर्वकर्म फल त्यागः यानी सभी कर्मों का, अब सभी कर्मों का है ना फल का त्याग, सभी कर्मों के फल का त्याग, तो सभी कर्मों के, तो कर्म में भी काकी के जुड़ रहा है, फलों में भी काकी के जुड़ रहा है, तो हमें क्या करना है, वही काकी के जोड़ देना है। क्या बनेगा? सर्वेषां कर्माणां फलस्य त्यागः, सभी कर्मों के फल का त्याग। तो सभी कर्मों के, तो काकी के इसमें हमने षष्ठी विभक्ति से जोड़ दिया, हो गया सर्वेषां कर्माणाम। जोड़ना तो था सिर्फ कर्म में ही, लेकिन सर्व शब्द क्या बन रहा था, कर्म की विशेषता बता रहा था, और विशेषण भी हमेशा अपनी संज्ञा जैसा ही, अपने विशेष्य जैसा अपने विभक्ति के साथ में रूप बनाता है। तो यहाँ पे सर्व, सभी कर्मों का <coughs> तो कर्म शब्द में षष्ठी का बहुवचन लगाया गया, तो सर्व भी षष्ठी के बहुवचन में बन गया सर्वेषां। सर्वेषां कर्माणाम सभी कर्मों का फल का त्याग, सभी कर्मों के फल का, तो फल में षष्ठी का एक वचन लगा दिया तो फल का त्याग, ये हमारा षष्ठी तत्पुरुष समास बन गया। यतात्मवान किसको कहते हैं? यतः संयमितः आत्मा यस्य सः, यतः जिसकी आत्मा संयमित हो गई हो उसी को क्या कहते हैं? यतात्मवान कहते हैं। ये बहुव्रीहि समास हमारा बन रहा है। प्रत्यय देख लेते हैं, अशक्त और आश्रित दोनों में ही एक प्रत्यय लगा है। पहले देखिए अ जो आया हुआ है वो किससे आया है? कोई उपसर्ग में नहीं होता है अ, ये नए तत्पुरुष समास में होता है, नए तत्पुरुष समास का है। शक इसकी मूल धातु है, त जो आया है वो एक प्रत्यय का ता शेष बचा है, और ता में जो इत प्रत्यय का ता होता है पुल्लिंग के लिए तह बनाता है, स्त्रीलिंग के लिए ता बनाता है, नपुंसकलिंग के लिए तम बनाता है। तो तह है यानी ये पुल्लिंग रूप बना हुआ है प्रथमा के एक वचन।
पुल्लिंग में वो बालक जैसे रूप बनते हैं, स्त्रीलिंग में बालिका जैसे बनते हैं, एक तो प्रत्यय युक्त, और नपुंसक लिंग में हमारे फल जैसे बनते हैं, ठीक है। ऐसे ही आश्रित में भी अब आ जो है, देखिए जो छोटा अ होता है, जो नकारांत वाला होता है, वो नए का आता है, लेकिन आ बड़ा आ लिखा हुआ है तो वो अंग उपसर्ग का होता है, उपसर्ग में से आया है, ठीक है। श्री मूल धातु में एक तो प्रत्यय लगा, पुल्लिंग रूप बने तो आश्रित बना, आश्रितः कब बना? जब उसको पुल्लिंग में प्रथमा विभक्ति एक वचन में रूप बनाया गया, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम अपने नवम श्लोक पर। श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासं ज्ञानाध्यानं विशेष्यते, ध्यानात् कर्म फलत्यागस् त्यागाच्छान्तिरनन्तरम। तो देखिए कहते हैं श्रेयो ही ज्ञानम। अब यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए कि अगर ये एक शब्द हो तो आप इसका अर्थ कैसे निकालेंगे? अगर हम अगर आपको संधि का विच्छेद ना कराएं तो फिर आपका ये संभव हो सकता है कि हम इसका एक साथ में अर्थ निकाल लें, या फिर यहाँ पे लिखा है ज्ञानाभ्यासं ज्ञानाध्यानम, ठीक है। अब इन सबको हम कर लेंगे विग्रह, विग्रह कर लेंगे, अर्थ बिल्कुल सरल है। श्रेयो, श्रेयो को पहले ओ की मात्रा को सबसे पहले विसर्ग में बदल के कर लीजिए, श्रेयः यानी श्रेष्ठ, श्रेयः का अर्थ क्या हो गया? श्रेष्ठ, ठीक है। श्रेयः, हम यहाँ पे पहली वाली अपनी पंक्ति है, श्लोक की पहली पंक्ति का यहाँ पहले लिखे देते हैं, फिर दूसरी पंक्ति का आपको विग्रह करके बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखा है? श्रेयः यानी श्रेष्ठ, श्रेष्ठ होता है, श्रेयः ही यानी श्रेष्ठ है। क्या श्रेष्ठ है? ही यानी निश्चित करने के लिए आता है, जैसे अथ प्रारंभ करने के लिए आता है, ही जो होता है वो निश्चित, किसी बात को निश्चित करने के लिए बताया जाता है कि ये बात हम निश्चित करके कह रहे हैं कि श्रेय यानी श्रेष्ठ। श्रेष्ठ क्या है? अब भगवान बता रहे हैं, क्योंकि सारी चीजें उन्होंने बताई, तो उन्होंने कहा कि श्रेष्ठ कहते हैं ज्ञानम, ज्ञानम, और यहाँ पे क्या लिखा उन्होंने? ज्ञानम को अलग कर दें, पहले हम अलग कर दिया तो अ बाहर निकला तो ये हो गया अभ्यासन, तो यहाँ हो गया अभ्यासम, ठीक है। ये जो हमारा यहाँ है वो इस प्रकार से हो गया, ठीक है। अभ्यासन, अब अभ्यासन जो लिखा हुआ है ये जो न, न जो दिख रहा है हमें, अब इसका परिवर्तन हम बाद में करेंगे, ठीक है। ये हमारा क्या लिखा हुआ है? ज्ञानात्, ठीक है। अब पहले अगर हम इसको माँ हलंत मान लें, ये जो य है, य का हम परिवर्तन अभी देखेंगे, जो य है इसको हम अपनी कौन सी संधि, हमारी अनुनासिक संधि से अपना पूर्ण करने की प्रयास करेंगे। फिर यहाँ पे आ गया हमारा ज्ञानाद, ज्ञानात् है तो ज्ञानात् को ज्ञानात् कर ले, ठीक है, दा को ता में बदल दिया, और ये हो गया हमारा ध्यानम, ध्यानम, और फिर आ गया हमारा विशेष्यते।
विशेष्यते, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पे? श्रेय ही ज्ञानम, ज्ञानम ज्ञान से श्रेष्ठ, अभ्यासन ज्ञानात्। अब कहते हैं ज्ञान से अभ्यास, अब ये अभ्यासान है, अब इसको पहले हम सबसे पहले इसको हम तोड़ने की कोशिश करेंगे, इसको परिवर्तित करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये जो य है किसके परिवर्तन से आया है, ये यहाँ पे हमें ज्ञ दिख रहा था, यानी ज और य के मेल से हमारा ज्ञ बनता है, जिसको हम ज्ञा से ज्ञानी कहते हैं, जबकि इसको ज्ञ पढ़ा जाता है, ज और य से मिलकर बनता है, ज्ञ कहते हैं इसको, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे निश्चित तौर पे आपको ये समझ लेना चाहिए कि कोई ना कोई ऐसा अनुनासिक वर्ण था जो कि अनुनासिक के होने से उस अपने ही पंचम वर्ण में बदल गया, ठीक है ना। ये हमारी अनुनासिक संधि कहती है, क्या कहती है कि यहाँ पर, यहाँ भी अनुनासिक हो, यहाँ पर कोई प्रथम वर्ण हो, प्रथम वर्ण के बाद में, ठीक है, प्रथम वर्ण के बाद में यहाँ पर हम देखें तो हमारा क्या हो जाता है, शब्द जो है वो किसमें, पंचम वर्ण में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है, दो पांचवें अक्षर, ठीक है, प्रथम वर्ण का पंचम अक्षर में परिवर्तन सिखाया है हमने आपको किसमें, अनुनासिक संधि में। तो यहाँ पर भी हमारी वही नियम हो रहा है। यहाँ पर हमने देखा कि ये जो हमारा य है ये परिवर्तित हुआ है। परिवर्तित किससे हो सकता है, ना से हो सकता है, ना से हो सकता है, क्योंकि भाई यहाँ पर भी हमारा ज्ञ जो आ रहा है ये तो परिवर्तन किसकी, ज था, च छ ज, ज वर्ण हमारा कौन सा होता है, च वर्ग का होता है, इसीलिए ये पंचम वर्ण में बदला था हमारा, ठीक है। लेकिन अब हम इसको क्या अगर माँ करें, माँ करें तो फिर इसका क्या अभ्यास साम कोई शब्द हो रहा है, बोले नहीं बन रहा, नहीं बन रहा, तो इसको ना में परिवर्तित करके देख सकते हैं हम। हमने अभ्यासान कर दिया, अभ्यासान किया तो अब हम उसमें हम समझ सकते हैं कि ये जो पांचवा अक्षर है किस वर्ग का है, तो कहेंगे अभ्यासान से भी समझ, अभ्यासों को का अर्थ निकाल, अगर हम अभ्यासान माने तो इसका अर्थ होगा कि अभ्यास को, अभ्यासों को, तब भी हमारा अर्थ नहीं निकलेगा कि श्रेय ज्ञानम अभ्यासान ज्ञानात, तब भी सही निकल नहीं निकल रहा। तो हम क्या कर सकते हैं, अब इसको हम ता में परिवर्तित कर सकते हैं। हम ये कहेंगे कि हमारा प्रथम वर्ण पंचम अक्षर में परिवर्तित हुआ होगा, इसीलिए वो ना हुआ और ना से फिर वो ज्ञा के हिसाब से या में परिवर्तित हो गया, ठीक है, ये नियम अपने लग गए। तो यहाँ पे हमने कहा अब इसका अर्थ क्या निकल रहा है, श्रेय यानी श्रेष्ठ, ज्ञानम हो गया ज्ञान को, अब अभ्यासात यानी अभ्यास से, ज्ञानात यानी ज्ञान से, ध्यानम विशेष्यते विशेष रूप से।
कहा कि ज्ञान से ध्यान विशेष्यते, क्या होता है? श्रेय। अब यहाँ पे क्या श्रेय श्रेष्ठ बताया जा रहा है, किससे? कहते हैं अभ्यास से, ज्ञानात, ज्ञान से ज्ञानम। अब ज्ञानम भी लिखा हुआ है यहाँ पे, ज्ञानम भी लिखा हुआ है, ज्ञानात भी लिखा है, ध्यानम विशेष्यते बना हुआ है। तो अब हमें ये तो समझ में आ रहा है कि सभी में से का अर्थ निकल रहा है, अभ्यासात में निकल रहा है कि अभ्यास से, ज्ञान से, ध्यान, ये तक तो हमें समझ में आ रहा है, और श्रेय से पता चल रहा है कि श्रेष्ठ की बात निकल रही है। तो यहाँ पर क्रम कहीं ना कहीं हमारा क्या है, अनुचित है। तो इसको अन्वय से हम कैसे बनाएंगे कि अभ्यासात ज्ञानम श्रेय। पहले हम ये इसको ले लेंगे अभ्यासात, यानी अभ्यास से, फिर हम कहेंगे ज्ञानम, ज्ञान क्या होता है, श्रेय होता है। यानी अभ्यास से, अभ्यास हमने अभी बताया, भगवान ने क्या कहा कि अभ्यास करो, तुम योग का अभ्यास करो। लेकिन अब जब उन्होंने अभ्यास को भी बताया, ज्ञान को भी बताया, ध्यान को भी बताया, त्याग को भी बताया, तो अब इन चारों में क्या असमानता है या क्या समानता है या क्या कौन सी चीजें ज्यादा अच्छी हैं, इनको भी उन्होंने तुलना करके बताया। भगवान ने कहा कि अभ्यासात यानी अभ्यास से ज्ञानम श्रेयः, ज्ञान श्रेष्ठ है। ठीक है, अभ्यासात, अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ है। फिर उन्होंने कहा ज्ञानात ध्यानम विशेष्यते, और ज्ञान से तो ध्यान ज्यादा विशेष रूप से कैसा है, श्रेष्ठ है। ज्ञान से ध्यान ज्यादा श्रेष्ठ है। फिर उन्होंने आगे क्या कहा, इतना समझ में आ गया तो आगे का बताते हैं। फिर उन्होंने कहा ध्यानात, अलग कर लीजिए, यहां लिख लीजिए ध्यानात यानी ध्यान से कर्म फल त्याग। अब देखिए स होता है, इसको अलग कर लीजिए, ठीक है, सत्व संधि से, तो ये हमारा शब्द क्या हो जाएगा, कर्म, इधर से इधर तक, कर्म फल त्याग, ठीक है, सा को इसमें बदल दिया, कर्म फल त्याग, ठीक है। तो क्या कहा, अभ्यासात ज्ञानम श्रेयः, अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ होता है। फिर कहा ज्ञानात ध्यानम विशेष्यते, ज्ञान से ध्यान ज्यादातर विशेष रूप से श्रेष्ठ होता है। फिर उन्होंने कहा ध्यान से कर्म फल त्याग, ध्यान से कर्म फल ज्यादा त्याग, कर्म फल त्याग श्रेष्ठ है। और त्याग कहते हैं त्याग, त्याग शांति अनंतरम, त्याग से त्यागा, अब यह लिखा है त्यागा।
त्यागा, अब ये जो च है वो किससे ता में परिवर्तन हुआ है, क्योंकि यहाँ पे कौन सी हमारी दो संधियां लगी हुई है, चा और छा दो दिख रहे हैं। ये अभी हम पहले मूल शब्द बता दें, फिर संधि बताएंगे कि कैसे परिवर्तन हुआ। त्यागात, अब यहाँ पे हो गया शांति, शांति ही रा को फिर से तोड़ा और ये हो गया हमारा अनंतरम। पहले हम आपको स्पष्ट करते हैं अर्थ, इसके बाद में सारी संधियां आपको बता देंगे। तो पहले भगवान ने क्या कहा, पहले सारी चीजें बताने के बाद उन्होंने कहा कि अभ्यासात, अभ्यास से ज्ञानम श्रेय, अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ होता है और ज्ञान से ध्यान ज्यादा श्रेष्ठ होता है, ज्ञान ज्ञान से ज्यादा ध्यान श्रेष्ठ होता है और ध्यान से कर्मफल का त्याग ज्यादा श्रेष्ठ होता है, क्योंकि त्याग से शांति अनंतरम, तुरंत शांति की प्राप्ति हो जाती है। इसके बाद में त्याग से शांति की ओर हम तुरंत पहुंच जाते हैं, प्राप्त हो जाती है। ठीक है, अनंतरम यानी त्याग से ही, त्याग के बाद शांति मिल जाती है। यानी जो आत्मा है, जीवात्मा है, पहले अभ्यास करे, अभ्यास से ज्ञान की प्राप्ति हो, ज्ञान से श्रेय, ज्ञान से ध्यान की ओर जाए, लेकिन ध्यान से भी ज़्यादा श्रेष्ठ होता है त्याग। जब कर्म फल की हम त्याग कर देते हैं तो उससे त्यागात अनंतरम शांति, त्याग से तुरंत ही, उस त्याग से ही शांति प्राप्त होती है। तो हमारा किस प्रकार से अन्वय बनेगा? अभ्यासात ज्ञानम श्रेयः, ज्ञानात अपि ध्यानम विशेष्यते, ध्यानात कर्म फल त्यागः श्रेयः ही त्याग, जिसके त्याग से, जिसके त्याग से अनंतरम शांति ही, जिसके निश्चित बात है ये, ये निश्चित है कि जिसके त्याग से, त्याग से ही हमें शांति प्राप्ति होती है, परम शांति की ओर हम प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो अर्थ स्पष्ट हो गया, हर एक शब्द का अर्थ समझ में आ गया। अब अन्वय भी बता दिया। अब सरल अर्थ क्या बनेगा कि ईश्वर प्राप्ति के मार्ग से सर्व कर्म कर्म फल त्याग रूप साधन की श्रेष्ठता का वर्णन करते हुए भगवान कहते हैं। ईश्वर प्राप्ति के जो मार्ग बताए उनने पहले अभ्यास भी कहा, अभ्यास ज्ञान योग, योग अभ्यास के द्वारा मुझको प्राप्त कर सकती हूँ, ज्ञान के द्वारा प्राप्त कर सकती हूँ, ध्यान के द्वारा कर सकती हूँ, यानी इंद्रियों को वश में करके, है ना, आत्मवत होकर के भी तुम मेरा मुझको प्राप्त कर सकती हो। फिर फिर उन्होंने सबसे अंत में कहा कि कर्म फल का जब ये भी नहीं कर सकते हो, इन सबको असक्त हो, तो कर्म फल का त्याग कर दो, इससे भी मुझको प्राप्त कर सकती हो। ये अंत में उन्होंने जो बताया भगवान ने, तो यहाँ पर वही सरलार्थ में हम सबसे पहले बताएंगे कि ईश्वर प्राप्ति की जो मार्ग में सर्व कर्म फल त्याग रूप का जो साधन है उसकी श्रेष्ठता आपको बताते हुए भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से क्या कहते हैं कि अभ्यास से तो ज्ञान श्रेष्ठ होता है और ज्ञान से भी ध्यान विशेष विशेष है, है ना, ज्यादा अच्छा ज्ञान से ध्यान ज्यादा विशेष है, और ध्यान से कर्मों की इच्छा का त्याग श्रेष्ठ है, क्योंकि त्याग से तत्काल ही परम शांति प्राप्त हो जाती है। तो सबसे सबसे सरल मार्ग कौन सा हो गया? कर्म फल की त्याग।
एक और भी श्लोक आता है जिसको तो बहुत सुना भी जाता है लोगों ने, बहुत बच्चे भी जानते होंगे, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो उसमें यही कहते हैं कि कर्म पर अधिकार रखो लेकिन फल की इच्छा नहीं करो, ठीक है, क्योंकि फल प्राप्ति ना प्राप्ति ये सब ईश्वर के में जब हम त्याग देते हैं तो ईश्वर हमारे हो जाते हैं, ठीक है। श्रेय का अर्थ होता है कल्याणकारी या श्रेष्ठ, विशेष यानी विशेष होता है, और कर्म फल त्याग का अर्थ हो जाएगा कर्म फलों का त्याग, ठीक है। और बाकी के अर्थ तो हम आपको एक एक शब्द के अर्थ तभी बता ही देते हैं साथ में। भाव क्या बनेगा यहाँ पे, भावार्थ क्या होगा कि भावो अयम यत ईश्वर प्राप्ति साधनेषु समर्पणम अभ्यासः भगवत अर्थ कर्म सर्वे कर्म फल त्यागः अत्र वर्णिता। यहाँ पर भगवत ईश्वर प्राप्ति के जितने भी मार्ग हैं उन सबका वर्णन किया गया है कि ईश्वर प्राप्ति के साधनों में समर्पण, अभ्यास, भगवत अर्थ कर्म यानी भगवान के लिए कर्म और सर्वे कर्म फल त्याग, सभी कर्मों के फल का त्याग यहाँ पे वर्णन किया गया है। लेकिन एतेषु अपि, इनमें भी कर्म फल त्याग श्रेष्ठता प्रतिपादन, कर्म फल के त्याग की श्रेष्ठता बताई गई है कि कर्मों के फल की जब हम त्याग कर देते हैं तो वो हमारे, हमें भगवत प्राप्ति की ओर ले जाता है। सबसे श्रेष्ठ उसको बताया गया है त्याग, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से ये हमारा भावार्थ भी हो जाता है। संधि हम आपको बता ही चुके हैं और भी यहाँ बता देते हैं, और अभी हमने संधि आपको बताया था कि कैसे परिवर्तन हुआ है, कहाँ कहाँ, तो उसको भी अब हम स्पष्ट कर देंगे। तो ओ की मात्रा तो सबसे पहले देख लीजिए हमारी उत्व संधि से हुई है, तो श्रेय ही हो गया। इसके बाद हमने ज्ञानम को अलग किया, अभ्यासान जो लिखा हुआ था इसको हमने अभ्यास सात किया, ठीक है। यहाँ से ता का पहले हमारा भी ना में परिवर्तन हुआ, पंचम अक्षर में हुआ, जिया जो बना हुआ है उसमें भी हमारा क्या छुपा हुआ है, अनुनासिक छुपा हुआ है, इसलिए ता का ना में परिवर्तन हुआ। और भाई ना भी ये किस चा वर्ग का अक्षर था इसीलिए ये यहाँ में परिवर्तन हो गया, तो ये परिवर्तन यहाँ पे हमें दिखाई दिया। अब इसके बाद में ज्ञानात ध्यानम को ता का हमने दा में परिवर्तन कर दिया, ये जशत्व संधि का परिवर्तन हुआ। अच्छा, एक जो यहाँ पर जो आया है शब्द हमारा कौन सा, त्यागाच्छांतिनंतरम, तो यहाँ पे त्यागाच्छ जो च लगा हुआ है, च ता से आता है, कहाँ से आता है, ईश्वत्व संधि से। कौन सी संधि से, ईश्वत्व संधि से आता है। ईश्वत्व संधि क्या कहती है, ईश्वत्व संधि कहती है कि यदि हमारा स्तो स्तोह शुना शुह, ये हमारा सूत्र होता है जो कहता है स या तावर्ग, स या तावर्ग, तावर्ग के पांचों अक्षर हमने यहाँ बता दिए। इनके बाद में अगर श या चा वर्ग आ जाए, शुह यानी श या चा वर्ग कोई आ जाए, तो ये जो स्तो है वो शुह यानी श और चा वर्ग में परिवर्तित हो जाता है। अब इसको सरल तरीके से हम कैसे कहेंगे, इतना तो समझ में आएगा, स्तो शुना शुह, ठीक है। अब इसका हम क्या देखें कि अगर स त, थ, द, ध और न। अगर इसके बाद में कोई श, च, छ, ज, झ और य, यानी जरूरी नहीं कि सा के बाद शा ही होना चाहिए, सा के बाद इनमें से कोई भी हो, ता के बाद इनमें से कोई भी हो, था के बाद इनमें से कोई भी हो, दा के बाद इनमें से कोई भी हो, यानी स्तो के बाद में शो होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ये जो सा है श में बदलेगा, भाई बदलेगा लेकिन उसी से, भले ही सा के बाद चा हो, छा हो, जा हो, जा हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सा जब परिवर्तित होगा वो शा में होगा। ता जब परिवर्तित, ता के बाद में अगर इनमें से कोई भी वर्ण होता है तो ता जो परिवर्तित होगा वो चा में होगा। क्यों होगा? क्योंकि भाई ता पहला अक्षर है तो वो जब बदलेगा तो पहले अक्षर में ही बदलेगा, दूसरे से नहीं बदलेगा, है ना। अगर भाई सेक्शन चेंज हो रहा है, आपने देखा होगा भाई फर्स्ट रैंक वाले, ये फर्स्ट रैंक का बच्चा, ये फर्स्ट रैंक का, ये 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 सेक्शन में है, ये बी सेक्शन में है, ये सी सेक्शन में है, तो ऐसा थोड़ी ना होगा कि अगर इनके सेक्शन चेंज कर दिए जाए तो इनकी रैंक बदल जाएगी। नहीं, पहली स्थान वाला तो पहला ही रहेगा ना, दूसरे स्थान वाला तो दूसरे से ही बदलेगा। तो यहाँ पर भी यही होगा कि ता अगर बदलेगा तो वो चा में परिवर्तित होगा, था अगर बदलेगा तो वो छा में परिवर्तित होगा, द अगर बदलेगा तो वो जा में परिवर्तित होगा, ध होगा तो वो झा में बदलेगा, और ना अगर होगा तो या में होगा। यहाँ पर भी वही परिवर्तन हुआ कि नहीं हुआ? यहाँ पर भी देखिए कौन सी, यहाँ पर भी ये जो यहाँ था, जो यहाँ लिखा हुआ था, पहले ता था, ता से परिवर्तन किसमें हुआ? बोले ता से ना में परिवर्तन हुआ और ना से फिर यहाँ में परिवर्तन हो गया। क्यों? ना अगर बदलेगा तो यहाँ में बदलेगा। ये हमारी ईश्वत संधि का नियम कह रहा है। ये इतना परिवर्तन हो गया। इतने के बाद में यहाँ हमने देखा त्यागा च, च जो है ये हमने त्यागा च अलग कर दिया, तो च किससे बदल के आया था? ता से, तो हमने त्यागात कर दिया, हो गया। अब ये छांति जो लिखी हुई है ये छा कहाँ से आया है? बोले ये छत्तो संधि से आया है कि चा वर्ग के बाद में च, च के आगमन के बाद में अगर कोई श होता है तो वो किसमें परिवर्तित हो जाता है? हमारे छा में परिवर्तित हो जाता है। तो इसका मूल रूप क्या था? शा। तो यहां से हमने छा को शा बना दिया अलग करने में, और ये हो गया शांतिर। अब ये रा हुआ, ठीक है, रा में परिवर्तित हुआ। अब रा से परिवर्तन फिर से रा को अलग से कीजिए, रा को अलग कीजिए तो रा में से हमने पहले सबसे पहले किसको निकाला? स्वर को निकाला, तो यहाँ नंतरम को दे दिया तो वो बन गया हमारा अनंतरम। अनंतरम बन गया तो आधे रा को क्या करो? बोले रत्व संधि से आ जाता है आधा रा, तो ये हो गया शांति। तो इस प्रकार से त्यागात शांति ही अनंतरम हमारे शब्द बन गए, ठीक है ना। तो हमारी शुद्ध संधि के नियम से ये आपके परिवर्तन हुए हैं। अनुनासिक नहीं है भाई, दो नासिका के वर्ण होते हैं तब परिवर्तन होता है। यहाँ भी हमारी शुद्ध संधि का ही नियम लगा है, हो ये जा ना हो कि यहाँ है हमारा, ठीक है।
चलिए आगे देख लेते हैं पद परिचय, शब्द रूप के देख लेते हैं। अभ्यासात, तो आत कहाँ आता है, मूल शब्द हमारा अभ्यास हो गया, आत हमारा पंचमी के विभक्ति के एक वचन से हो गया। ज्ञानात भी ज्ञान शब्द में आत पंचमी के एक वचन से आ गया, ठीक है। अब देख लेते हैं हमारा अगला शब्द है धातु, देख लेते हैं कौन सी आई हुई है इसमें, विशिष्यते। अब इसमें वी उपसर्ग, शेष धातु, ते एते अंते कहाँ आता है, आत्मनेपद के अनुसार लट लकार में। आत्मनेपद के अनुसार जब रूप बनते हैं तब लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में ते एते अंते लगा दिया जाता है। अब यहाँ पे समास देख लेते हैं, कर्म फल त्याग, तो कर्म के फल का त्याग, कर्मों के फल का त्याग, तो यहाँ पे कर्मों, कर्म बहुत सारे हो गए, उसमें काकी के को जोड़ना है, तो कर्माणाम, कर्मों के फल का, तो फलस्य फल का त्याग, ये षष्ठी तत्पुरुष समास हो जाएगा हमारा। अब यहाँ पे शांति किससे मिलकर बनता है, शांति शब्द किससे मिलता है, सम और एक प्रत्यय से शांति बनता है, ठीक है। प्रत्यय देखते जाइए। चलिए अब चलते हैं हम अपने अगले श्लोक को पढ़ेंगे। लिखा है अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण मै मैत्रः करुण एव च निर्ममो निरअहंकार सम दुख सुखः क्षमी। अब देखिए कितनी अच्छी बात कही है, कहते हैं अद्वेष्टा। अब यहाँ से तक तो उन्होंने बता दिया, भगवान ने सारे कर्मों के बारे में बताया कि पहले आप अभ्यास कीजिए, अभ्यास से तो लेकिन ज्ञान श्रेष्ठ होता है और ज्ञान से ध्यान ज़्यादा होता है और ध्यान से भी श्रेष्ठ भगवत प्राप्ति के लिए त्याग होता है। अब यहाँ पर अब भगवान बता दे, अब बताने वाले हैं कि ये तो मैंने बता दिए साधन कि कैसे मुझको प्राप्त किया जाए, लेकिन अब यहाँ से बताने वाले हैं कि कैसे व्यक्ति और कैसे भक्त मुझको प्रिय है। अब यहाँ पर उनकी विशेषताएं आने वाली हैं। तो कहते हैं अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च निर्ममो निरअहंकार सम दुख सम दुख सुखः क्षमी। कहते हैं अद्वेष्टा, द्वेष शब्द से हमें पता चला है द्वेष करने वाला, यानी किसी को देख करके हम उसके उसके प्रति अगर बुराई की भावना अंदर लाते हैं तो वो द्वेष कहलाता है। लेकिन कहते हैं अद्वेष्टा, अद्वेष्टा यानी द्वेष भाव से जो रहित हो, अ लग जाने से उस शब्द का उल्टा अर्थ निकल जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ प्रसन्न का अप्रसन्न हो जाता है, ज्ञान का अज्ञान हो जाता है। तो यहाँ द्वेष्टा यानी द्वेष रखने वाला, तो लेकिन हो गया अद्वेष्टा यानी द्वेष ना रखने वाला। सर्वभूतानाम सभी प्राणियों के, मैत्रः मैत्र यानी मित्र, करुण एव च और करुण एव ही और च, चा का अर्थ और निकल रहा है। हम शब्दों के अर्थ बता रहे हैं, फिर उनका अपने क्रम से अर्थ बताएंगे, ठीक है। निर्ममः, निर्ममः यानी निर्मम, ममता से रहित। ममता, ममता क्या होती है, मम का अर्थ मेरा, हर चीज, निर यानी अभाव हो, निर्ममः यानी जहां मेरे मेरे का अभाव हो। मेरा मेरा कब होता है? बोले ममता किसको कहा जाता है? ममता भी उसी से बनती है, ममता, मम का जहां पर भाव आ जाए, मेरे होने का भाव आ जाए, मम से ही तो, क्योंकि माँ की ममता क्यों होती है, माँ के अंदर ममता का भाव क्यों होता है? क्योंकि माँ अब खुद को ही अपने पुत्र या पुत्री या जो भी संतान होती है उसमें अपने अपना ही अंश मानती है, होता भी है, है कि नहीं? तो कहते हैं ना माँ की ममता है, तो वो प्रेम जो होता है उसको ममता क्यों कहा जाता है? क्योंकि ममत्व का भाव होता है, मैं अपने स्वयं का भाव होता है। अब माँ के अंदर, माँ के अंदर अपने संतान के लिए किसका स्वयं का प्रेम होता है, स्वयं जैसा प्रेम होता है कि ये मेरा अंश है, मेरा है, तो मेरे का भाव आ गया ना, तो मम का अर्थ क्या होता है? मेरा, तो ममता, मम, मम का जिसमें भाव हो, तो यहाँ कहा निर्मम, जिसमें ममता ना हो, ठीक है, जिसमें मेरा मेरे कहने का भाव हो ही नहीं। निर अहंकार, निर को अलग करें, निर को अलग करें तो यहाँ से अहंकार बन जाएगा, जिसमें अहंकार ना हो। और सम यानी समान रहता हो, सुख दुख, सुख और दुख में समान रहता हो, और क्षमी यानी क्षमावान हो। ऐसा भक्त मुझको कैसा होता है? प्रिय होता है। अब यहाँ पर इस दसवें श्लोक से जितने भी हमारा सोलहवें श्लोक तक सारे सभी में क्या बताया गया है कि भगवान को कौन प्रिय होते हैं, उनकी विशेषता आई है, सबकी विशेषता आई है। तो यहाँ पर अब क्या आएगा? अब हम इसका पहले बनाएंगे क्या? अन्वय। तो सही अर्थ कैसे निकलेगा? कहते हैं सर्वभूतानाम, सभी प्राणियों का, या सभी प्राणियों के, या सभी प्राणियों की, काकी के का अर्थ निकलेगा क्योंकि नाम नाम लगा हुआ है, सभी प्राणियों के। अद्वेष्टा यानी द्वेष ना रखने वाला, द्वेष रहित। मैत्रः मित्र भाव वाला, जिसके अंदर मित्रता का भाव हो, मित्र, मित्र यानी हमारा सखा, और मैत्र यानी मित्रता का जिसके अंदर भाव हो, ठीक है। सर्व प्राणियों, सर्वभूतानाम यानी सारे प्राणियों के प्रति अद्वेष्टा, द्वेष ना रखने वाला हो, मैत्रः यानी मित्रता का भाव रखने वाला हो। करुण, करुण किसको कहते, कहते हैं? दयालु, जिसके अंदर दया का भाव होता है वो करुण होता है। अर्थात किसी के सुख को देखकर भी खुश से आप करुणा आए आपके अंदर, और किसी के दुख को देखकर भी आपके अंदर दुख का भाव आए, वो आपके अंदर की करुण भाव होता है। किसी के दुख में देखकर खुशी होने वाला व्यक्ति करुण नहीं होता है। तो कहते हैं करुण निर्ममः यानी जिसके अंदर ममता का भाव नहीं हो, मेरा मेरा नहीं कहना, हर चीज मेरी मेरी जहां आ जाती है ना बात की ये मेरा ये मेरा ये मेरा, तो वहां पे फिर बाकी के सबका क्या, कुछ नहीं। तो वो निर्मम, मतलब ऐसे जो हर प्राणियों के जो प्रति जो कैसा द्वेष से रहित हो, जिसके अंदर मित्रता मित्रता का जिसके अंदर भाव हो, करुणता का जिसके अंदर भाव हो, जो निर्मम हो, ममता से रहित हो। भाई ममता जिसके अंदर ज़्यादा हो जाती है ना तो क्या हो जाता है, मोह बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। वही माँ की ममता की तो बात अलग कर दीजिए, वो तो मोह स्वाभाविक है क्योंकि वो तो अंश ही होता है, शरीर का एक भाग होता है, है ना, पुत्र पुत्री जो भी हो संतान, तो वो बात अलग कर दी जाए। लेकिन हम विषयों की बात हो रही है यहाँ पे, सांसारिक सुख सुविधाओं की बात हो रही है, सांसारिक वस्तुओं की बात हो रही है, उसके प्रति जो ममता है उसके जिसके अंदर ना हो, जो अहंकार से रहित हो, जो सम हो यानी समान हो, कहाँ पे दुख सुख, दुख हो या सुख हो उसमें समान रहने वाला हो, क्षमे क्षमावान हो, एव चा ही और ही। अब और क्यों कह दिया है, क्योंकि आगे वाला श्लोक भी हमें और भी कुछ किन्हीं चीजों को बताने वाला है। ही मुझको कैसा होता है, प्रिय होता है। तो ये हमारा जो दसवां श्लोक है, ग्यारहवें श्लोक में इसका अर्थ जाके स्पष्ट होगा, पूरा होगा। तो यहाँ पे ही तक हमारा रोक दिया गया, लेकिन एक जो हमारा भाव छुपा हुआ है वो क्या छुपा हुआ है, मैं प्रिय वर्तते, वही मेरा प्रिय होता है। भगवान इस बात को अब बताने वाले हैं। अभी तक उन्होंने सारे मार्ग बताए कि तुम अभ्यास योग का प्रयोग करो, ज्ञान का प्रयोग करो, ध्यान करो, और ये सब भी ना कर पाओ तो सारे कर्म के फलों का त्याग कर दो, वो सबसे श्रेष्ठ है। और जब अगर ये करने वाले व्यक्ति कैसा हो जाए, वो द्वेष ना रखे। जब ऐसा कर, जब त्याग हो जाता है तो वो द्वेष से रहित हो जाता है, मित्रता का भाव उसके अंदर स्वाभाविक रूप से आ जाता है, दयालुता उसके अंदर अपने आप ही आ जाती है, ममता का भाव खत्म हो जाता है, मेरा मेरा करना बंद कर देता है, क्योंकि वो लगता है सभी प्राणी समान है, तो क्या मेरा क्या तेरा, ये सब समा समत्व की भावना आ जाती है। अहंकार से जो रहित होता है, सुख दुख में समान रहने वाला, क्षमावान ही और क्षमावान ही, च का च जो लिखा हुआ है वो इन्हीं सब के बीच में, और क्षमावान ही कैसा होता है, मैं प्रिय वर्तते, मेरा प्रिय होता है। लेकिन ये भाव यहाँ लिखा नहीं है, छुपा है, क्योंकि अगला श्लोक इसको पूरा करेगा, ठीक है। लेकिन हमने इसलिए बता दिया कि जिससे आपको पता चल जाए कि ही पे क्यों अटक के रह गया। इसके बाद की बात कहाँ है, इसके बाद की अगले श्लोक में आएगी, ग्यारहवें श्लोक में, ठीक है। तो यहाँ पर सरलार्थ भी वही बन रहा है कि सब प्राणियों के प्रति जो द्वेष भाव से रहित हो, मित्र भाव वाला हो, दयालु हो, ममता या मोह से जो रहित हो, अहंकार से रहित हो, सुख और दुख की प्राप्ति में समान रहने वाला हो तथा क्षमावान होता है, ऐसा भक्त, ऐसा व्यक्ति, ऐसा साधक ही मुझे प्रिय है, ठीक है। तो ये चीज आप स्वयं जोड़ देंगे। अद्वेष्टा यानी द्वेष ना रखने वाला, निर्मम यानी मोह से रहित, निरअहंकार अहंकार से जिसमें शून्य हो, अहंकार जिसमें ना हो, अहंकार का अभाव हो, कुछ भी लिख सकते हो। निर जो उपसर्ग होता है वो अभाव का अर्थ बताता है, कमी का अर्थ बताता है।
सम दुख सुख, सुख और दुख में समान रहने वाला, क्षमी यानी क्षमा करने वाला। ठीक है, अब भावार्थ में हम देखेंगे, यह लिखा है भावो अयम। यहाँ भाव ये है कि द्वेष भाव रहित दयावान अहंकार मोह मायाभ्याम च प्रायः शून्य क्षमावान भक्त एव ईश्वरस्य अपि प्रिय भवति। यानी भाव ये है कि द्वेष भावनाओं से रहित दयावान अहंकार मोह मोह मोहाभ्याम और मोह से जो प्रायः शून्य होता है, ऐसा क्षमावान भक्त ही ईश्वर को प्रिय होता है। ठीक है, ये आपके भावार्थ हो गया। संधि विच्छेद देखेंगे तो निर्ममो अहंकार में आया था, तो भाई हमारा ओ की मात्रा जो है वो उत्व संधि से आई थी, तो अलग करके हम लिख देंगे निर्ममः अहंकार। और बाकी हमारी कहीं पे यहाँ पर संधि आई नहीं है, सारे कैसे हैं, एक एक शब्द ही है, जहाँ आती है वहाँ तो हम आपको बता ही देते हैं। सर्वभूतानाम, तो सर्वभूत मूल शब्द हो गया, नाम नाम तो षष्ठी के बहुवचन में लगाया जाता है। समास जरूर बहुत सारे आए हैं, अद्वेष्टा ना द्वेष्टा, अ को ना में बदल दिया, नए तत्पुरुष समास से उसको विग्रह कर दिया। सर्वभूतानाम, तो सर्व शब्द किसके संग में आया है, भूत के संग में। भूत में क्या लगी है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन, भूत भूता नाम बन गया। तो सर्व भी जब अलग होगा कर्मधारय बात बोले, बोले कैसे प्राणियों की बात कह रहे हैं, कह रहे हैं सारे प्राणियों की, तो जो सारे शब्द है, सर्व शब्द है, उसमें भी षष्ठी का बहुवचन लग जाएगा। ठीक है, तो सर्वेषाम भूतानाम यानी सभी प्राणियों के, तो षष्ठी का भाव तो है ही क्योंकि षष्ठी विभक्ति का लोप हुआ था, साथ साथ में ये कर्मधारय भी बन रहा है क्योंकि सर्व शब्द यहाँ पर विशेषता बता रहा है किसकी, भूतानाम की। निर्ममः ममत्व अभाव, ममत्व का, ममत्वस्य ममत्व का, ममत्व का अभाव जिसमें होता है उसको निर्मम कहते हैं। तो निर इसमें उपसर्ग जुड़ा था, जहाँ पे उपसर्ग वगैरह जुड़े होते हैं वो हमारा अव्ययीभाव समास के ही नियम से वो लगाया जाता है। तो निर का अर्थ सबसे बाद में, अभाव बाद में आया। ठीक है, ममत्वस्य यानी ममत्व का जहाँ अभाव हो, नर निर अहंकार, अहंकारस्य अभाव, अहंकार का जहाँ अभाव हो, ये भी अव्ययी भाव समास हो गया हमारा। सम दुख सुख यानी समम सा, समान हो, कैसा सुख दुखम चा यस्य कृते, उसी को क्या कहते हैं, सम दुख सुख कहेंगे। ये हमारा एक बहुव्रीहि समास बन रहा है। चलिए अब प्रत्यय देख लेते हैं। क्षमी, तो क्षम में इन प्रत्यय लग जाने से क्षमी बन गया, और बाकी की हमारी तो भाई सब मूल शब्द आते हैं। इस तरह से ये हो जाते हैं आपने दस श्लोक पूरे। अब अगले वीडियो में अनुवाद के भाग तीसरे में हम ग्यारह से सोलह तक के श्लोक पढ़ के आपको बताएंगे, जिनमें कि सारे अब अभी तक जो हमारी छः से लेके दस तक के जो श्लोक थे उसमें भगवत प्राप्ति के साधनों की बात करी गई कि किन किन तरीकों से, किन किन युक्तियों के द्वारा, किन किन मार्गों के द्वारा ईश्वर को प्राप्त किया जा सकता है। अब लेकिन दसवें से जो हमारा सोलहवां श्लोक है उसमें अब बताया गया है कि कैसे भक्त मुझको प्रिय है।
इन सब का आचरण जो करते हैं, जो उन्होंने भगवान ने मार्ग बताए हैं, उन सब का जो भी व्यक्ति आचरण करते हैं वो कैसे स्वभाव वाले हो जाते हैं और कैसे स्वभाव वाले मुझको प्रिय हैं, ये भी बताया गया है कि जे अगर ऐसे स्वभाव है तो वो स्वयं ही अपने आप ही वैसे आचरण करने लगता है, और यदि कोई व्यक्ति वैसे आचरण करने लगता है तो उसका स्वभाव ही ऐसा हो जाता है। यानी दोनों चीज़ें एक दूसरे की पूरक है। जब हमारे अंदर मोह नहीं रहता तो हमारे अंदर सब समान भाव आ जाता है, और अगर सब हमारे अंदर समान भाव आता है तो मोह अपने आप खत्म हो जाता है, त्याग की भावना अपने आप आ जाती है। तो ये हमारे केवल आचरण के ऊपर निर्भर करता है। तो ये सारे अब कैसे भक्त प्रिय हैं, जैसा कि हमारा पाठ भी कहता है sa Me Priyah, वह मुझको प्रिय है। अब इसका यथार्थ रूप में हमारे अनुवाद भाग तीसरे में सारी चीज़ें बता दी जाएंगी। दसवें श्लोक से हालांकि शुरू हो चुका है कि ऐसा भक्त जो मुझको प्रिय होता है। ये सारे वीडियोज़ आपको हमारी Magnet Brains वेबसाइट पर मिल जाएंगे। गूगल टैब पे जाना है, लिखना है magnet brains dot com, enter करेंगे, आपके सामने वेबसाइट पेज ओपन हो गया। यहाँ पर आपने कक्षा ग्यारह को क्लिक किया तो यहाँ पे आपके कक्षा ग्यारहवीं के जितने भी आपके कौन से सब्जेक्ट आपको विषय करवाए जा रहे हैं सब आपको मिल जाएंगे। यहाँ भास्वती पर आप जाएंगे तो भास्वती के आपके जितने पाठ हमने करवा दिए हैं, जितने अभ्यास अनुवाद हो चुके हैं, सबकी लिस्ट यहाँ आपको मिल जाएगी सूची में मिला हुआ। आप जिसको क्लिक करेंगे वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये इसलिए क्योंकि आपको कई बच्चे कहते हैं मैम हमने, जैसे कोई नया बच्चा आ, आज ही वीडियो देख रहा है तो उसको लगता है कि मैम आगे पीछे की वीडियो कहाँ मिलेंगे, तो उसके लिए हम बता देते हैं कि आप एप्लीकेशन पे ढूंढ लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए, कोई पैसे तो लगने नहीं है। आप वेबसाइट पे जाओ, रजिस्टर करो तो उसके भी कोई पैसे नहीं लगना है आपको। यूट्यूब पे हर चीज़ फ्री है, देखिए Magnet Brains की सबसे अच्छी बात है। और आप आराम से यूट्यूब की भी जो लिस्ट बनी हुई है उसमें भी जाके देख सकते हो। तो हर तरफ से आपको हमने बता दिए हैं मार्ग, आप जाइए, खोजिए, पढ़िए और इनको पढ़ करके भगवद गीता के आगे वाले भी खुद भी अध्याय पढ़ना शुरू कीजिएगा। चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, आगे के श्लोकों को पूरा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।